नमस्कार दोस्तों, मैं गुलशन सिंह आप सभी का स्वागत करता हूं SSC MAKER में। कैसे हैं आप सभी लोग? उम्मीद करता हूं बहुत ही अच्छे होंगे और सारी चीजें आप लोग बहुत ही अच्छे से पढ़ रहे होंगे। देखिए यहाँ पे हमको क्या पढ़ना है, हम यहाँ पे एक चैप्टर शुरू करने जा रहे हैं और ये चैप्टर है आपका speed time and distance. Hindi में कहें तो चाल, समय और दूरी की हमको बात करनी है। देखिए क्या है ना, ये चाल है, समय है, दूरी है, एक जनरल डेली लाइफ का कॉन्सेप्ट है। यानी कि आप कहीं भी जानते हैं तो आपने देखा होगा कि किस स्पीड से आप गए, आपको जाने में कितना समय लग रहा है, और आप डिस्टेंस के बारे में भी जानते हैं। मान लीजिए कोई भी पूछा जाए, आप घर से निकल के स्कूल जा रहे हैं, कॉलेज जा रहे हैं, तो आपको इतना पता है यहाँ से वहां तक की दूरी क्या है, आपको दूरी पता है। आपको कितने समय लगते हैं यहाँ से स्कूल जाने में चाहे कॉलेज जाने में, ये भी आपको पता होता है। तो ये सारी चीजें आपका एक नॉर्मल कॉन्सेप्ट है जो कि डे टू डे लाइफ में डेली आप यूज करके चलते हैं। देखिए अगर मैं सबसे पहले बात करूं डिस्टेंस की, तो दूरी क्या है? दूरी और समय दो ऐसी चीजें हैं। एक तो आपका दूरी है, इसके बारे में सबको पता है, ठीक है, ये सब लोग जानते हैं। जैसे अब यहां से वहां गए तो कितना डिस्टेंस चले, तो ये आपको डिस्टेंस हो गया, एक जनरल कॉन्सेप्ट है। और समय का भी कॉन्सेप्ट एक जनरल है, ठीक है, दूरी और समय, ठीक। अब यहां पे बात आती है, इन दोनों को मिला के एक चाल का कॉन्सेप्ट बनता है जिसे हम लोग स्पीड कहते हैं, ठीक। इसमें क्या होगा, इसमें एक स्पीड आ जाएगा। दूरी आपका नॉर्मल है, नेचुरल कॉन्सेप्ट है, यहां से वहां गए तो कितना दूरी चले, ये आपका एक नेचुरल नेचुरल है। समय भी आपका नेचुरल है। अब चाल क्या है, तो चाल के बारे में ऐसे तो जनरल है और सभी लोगों को बहुत सी चीजें पता होंगी। चाल क्या होता है, मान लीजिए मैं आपको कहूं यहां से, मैं यहां पे दिल्ली में हूं, ठीक, और दिल्ली से मान लीजिए मुझे घर जाना है, मुझे पटना जाना है, तो मैं देखूंगा यहां से वहां तक की दूरी कितनी है, तो आपको पता चलेगा दिल्ली से पटना की दूरी तो 900 किलोमीटर की है, अप्रॉक्स, एग्जैक्ट नहीं है, मान लीजिए 900 किलोमीटर की है। अच्छा, अब फिर से आप देखेंगे ये आपका डिस्टेंस हो जाएगा, ठीक है, ये आपका क्या हो गया, डिस्टेंस हो गया, 900 किलोमीटर की क्या होगी, दूरी होगी। चाल की बात हम लोग करें हैं। अब यहां पे आपको देखना है कि समय कितना लगा। मान लीजिए मैं यहां पे बैठा आज ट्रेन में, हर समय मैं स्पीड तो नाप नहीं रहा हूं, मैं क्या किया, मैंने ट्रेन में बैठा, मैं आपको पांच बजे ट्रेन में बैठा और सुबह पांच बजे जाके उतर गया, या फिर मान लीजिए सुबह दस बजे उतर गया, कितने बजे भी उतरा, पांच बजे चढ़ा और आठ बजे सुबह में उतर गया, ऐसा मान लीजिए। तो मैं कहूंगा अच्छा दूरी तो 900 किलोमीटर की थी और मुझे वहां से यहां आने में मान लीजिए पंद्रह घंटे का समय लगा या दस घंटे का समय लगा। तो अगर मैं बात करूं समय की, आपसे पूछा जाए समय कितना लगा, तो आप कहेंगे समय तो मुझे मान लीजिए दस घंटे का लगा है, ठीक है, समझना ही है तो आसान लेके चलेंगे। और दूरी क्या थी, दूरी आप कहेंगे 900 किलोमीटर की थी।
तो आप देखेंगे कि आखिर ट्रेन की चाल क्या थी, तो आपको पता चलेगा ट्रेन की चाल क्या थी। तो चाल आप कैसे निकालेंगे, आपको देखा जाएगा चाल के लिए क्या करेंगे, स्पीड के लिए आप क्या करेंगे, आप सबसे पहले देखेंगे कितनी दूरी आप चले हैं, यानी कि ऊपर हो जाएगा आपका डिस्टेंस, ठीक, और नीचे क्या करेंगे, तो नीचे आपको देखना होगा आखिर इस डिस्टेंस को चलने में, इस दूरी को चलने में आपको समय कितना लगा है। तो आप कहेंगे सर इस दूरी को चलने में मुझे जो समय लगा है वो 10 घंटा है। अब यहाँ पे हम लोग देखेंगे, सबसे पहले देखेंगे डिस्टेंस, तो आपको पता चलेगा 900 किलोमीटर का आपका डिस्टेंस था, ठीक है, डिस्टेंस है किलोमीटर में। अच्छा, और स्पीड समय की बात करूंगा तो समय कहेंगे 10 घंटे का समय लगा है, तो आपका समय लग गया है 10 घंटे का। तो मैं कहूंगा स्पीड बता दीजिए, तो स्पीड कहने का मतलब क्या है, स्पीड कहने का मतलब है आपका ये हो जाएगा दस से काटेंगे नब्बे, नब्बे किलोमीटर प्रति घंटा आपका स्पीड है, ठीक है। अब ये 90 किलोमीटर प्रति घंटे का स्पीड क्या है, देखिए स्पीड क्या है, अगर हम किलोमीटर प्रति घंटा की बात करेंगे तो एक घंटे में आप कितनी दूरी तय किए हैं ये आपका स्पीड हो जाएगा, ठीक है। अगर किलोमीटर प्रति घंटा की बात करेंगे तो एक घंटे में आपने कितना दूरी तय किया है ये आपका स्पीड हो जाएगा। अगर मीटर पर सेकंड में बात करेंगे तो आपने एक सेकंड में कितनी दूरी चली है ये आपका मीटर पर सेकंड में स्पीड हो जाएगा, ठीक है। तो ये होता है आपका नॉर्मल स्पीड का कॉन्सेप्ट। देखिए बस एक फॉर्मूले पे ये चलेगा, इस फॉर्मूले आगे चल के और भी आएंगे। जैसे स्पीड बराबर क्या हो जाएगा, देखिए अगर मैं आपसे कहूं स्पीड बताइए तो आप कहेंगे स्पीड बराबर डिस्टेंस बट्टे का टाइम, ठीक है। अब इसको रिलेट करके कई सारे फॉर्मूले आप लोग बन जाएंगे, कई क्या तीन फॉर्मूले इससे दोनों तीनों बनते हैं, ठीक है। अगर मैं आपसे पूछूं समय बताइए तो समय बराबर क्या हो जाएगा, समय बराबर आपका हो जाएगा डिस्टेंस बट्टे का टाइम। हमने क्या किया, समय को यहां लिए, स्पीड को यहां लिए, तो समय बराबर क्या हो जाएगा, तो आप कहेंगे समय बराबर डिस्टेंस बट्टे का स्पीड हो जाएगा। और यहीं पे मैं आपसे कहूंगा कि आप बताइए दूरी बराबर क्या होगा, तो डिस्टेंस बराबर आपका क्या हो जाएगा, डिस्टेंस बराबर आपका क्या हो जाएगा, डिस्टेंस यहां पे है, इस समय को लाके यहां गुणा करेंगे, डिस्टेंस बराबर स्पीड गुणे का समय हो जाएगा, ठीक, स्पीड गुणे का समय हो जाएगा, साफ लिखो क्या हो जाएगा, डिस्टेंस बराबर स्पीड गुणे का समय, ठीक। अब ये आपको तीन फॉर्मूले दिख रहे होंगे, तीन तो नहीं है, एक ही फॉर्मूला है, एक ही के तीन रूप आपको मैंने दिखा दिया, ठीक। इसको हमने देखा क्या था, हमें मान लीजिए 900 किलोमीटर की दूरी चलनी थी, हमें पता चला कि 10 घंटे का समय लग रहा है, तो हमने स्पीड निकाल लिया, तो आपका स्पीड क्या आ गया, तो आप कहेंगे जो हमारा स्पीड आया है ये 90 किलोमीटर प्रति घंटे का आया है। अच्छा, अब ऐसा भी हो सकता है कि मान लीजिए आपको दिया जाए कि यहां से कहीं की भी दूरी, मान लीजिए 100 किलोमीटर की दूरी है, आपको मैं कहूं कि देखिए आपको 100 किलोमीटर की दूरी चलनी है, ठीक है। और आपको पता है, मान लीजिए आप एक बाइक से जा रहे हैं, आप कैलकुलेट करते हैं मुझे 100 किलोमीटर की दूरी जानी है और मैं अपने बाइक को मान लीजिए 50 की स्पीड से भगा सकता हूँ, ठीक है। आप एक बाइक लिए हैं, 100 किलोमीटर की दूरी आपको जानी है, आप उस बाइक को 50 की रफ्तार से भगा सकते हैं, तो आपका डिस्टेंस हो गया 100 किलोमीटर का, स्पीड हो गया 50 का। तो इस हिसाब से आप कैलकुलेट कर पाएंगे कि आपको यहां से और जिस जगह पे जाना है वहां पे पहुंचने में कितना समय लगेगा, ठीक है। तो आपको पता चलेगा कि अगर मान लीजिए आपको 100 किलोमीटर की दूरी तय करनी है, 50 की स्पीड से जा रहे हैं, यानी कि आपको पता चलेगा अच्छा मुझे दो घंटे का समय लगेगा यहां से वहां पहुंचने में। अब देखिए, जैसे मान लीजिए ना आप किसी ट्रेन में बैठे हैं, ठीक, आपको पता है ये ट्रेन की स्पीड 100 किलोमीटर पे चलेगी और मुझे 500 किलोमीटर की दूरी जानी है, तो आपको समय पता चल जाएगा ना कि यहां से वहां जाने में कितना समय लगेगा। मान लीजिए 500 किलोमीटर की दूरी है, ट्रेन की स्पीड 100 की है, तो आपको एक एग्जैक्ट आप डाटा निकाल पाएंगे कि यहां से और जो भी दूरी जानी है उसमें जाने में कितना समय लगेगा। कैसे निकलेगा, तो समय के लिए आप क्या करेंगे, दूरी बट्टे में चाल करेंगे। अच्छा, कभी कभी क्वेश्चन में आपसे दूरी भी पूछा जाता है। अब दूरी पूछने का क्या मतलब है, देखिए दूरी पूछने का क्या मतलब है, मान लीजिए मैं आपसे कहूं कि आप क्या कर रहे हैं, आपकी जो ट्रेन है इसकी रफ्तार है 70 किलोमीटर प्रति घंटे की, ठीक। मैं कहूं जो आपकी ट्रेन है ये 70 किलोमीटर प्रति घंटे की रफ्तार से चलती है, ठीक है। और आप कहेंगे अच्छा अगर ऐसा है तो मुझे क्या लगा है, मैं जब वहां से आया हूं तो मुझे 10 घंटे का समय लगा है, ठीक है। तो मैं कहूंगा आपकी ट्रेन की रफ्तार थी 70 की, तो आप कहेंगे मुझे 10 घंटे का समय लगा है। तो इससे आप क्या कैलकुलेट कर पाएंगे, इससे आप कैलकुलेट कर पाएंगे कि आप 700 किलोमीटर की दूरी चल के आ रहे हैं। कितनी दूरी चल के आ रहे हैं, आप कहेंगे अच्छा तब यहां से वहां तक की दूरी क्या हो जाएगी, जहां से आप आए हैं वहां की दूरी आपकी 700 किलोमीटर की हो जाएगी, ठीक। तो एक ये बेसिक सा फॉर्मूला है, इसको हमने तीन तरह से यूज कर लिया, ठीक है। अब इसमें क्या होगा ना, आपको एक चीज दिया, दो चीज दिया होगा, एक कोई भी चीज मिसिंग होगा, तो उसको आपको क्या करना होगा, आप इस फॉर्मूले को लगा के लेके आएंगे, जो कि बहुत ही बेसिक होता है और आराम से सारी की सारी चीजें आप लोग निकाल पाएंगे। अच्छा, अब इसके बाद मैं इसी को आगे बढ़ाऊंगा तो एक चीज इसमें और आता है, आपने स्पीड तो देखा है, ठीक है, आपने स्पीड देखा है, लेकिन स्पीड को दो फॉर्म में देखा है। एक फॉर्म आपका क्या है, एक फॉर्म आपका किलोमीटर प्रति घंटे का है, ठीक है, और दूसरा फॉर्म क्या है, दूसरा आपने मीटर पर सेकंड में देखा होगा। अब मीटर पर सेकंड का मतलब क्या है, देखिए मीटर पर सेकंड का मतलब क्या है, सारी चीजें आपकी सेम है। जैसे आपको पता है ना कि स्पीड बराबर क्या होता है, तो आप कहेंगे स्पीड बराबर डिस्टेंस और बट्टे में time अब बस क्या हो जाएगा, स्पीड जब आपका मीटर पर सेकंड में जाएगा तो उस समय में क्या होगा ना, जो आपकी दूरी होगी, मान लीजिए यहाँ से और वहाँ तक की दूरी है, तो मैं कहूँगा आप यहाँ से वहाँ जाना है, जैसे मान लीजिए यहाँ से आप बाहर मार्केट में गए, तो मैं कहूँगा मार्केट की यहाँ से मार्केट आपका 100 मीटर की दूरी पे है। तो आप क्या करेंगे, बस देखिए यूनिट बदलता है, डिस्टेंस आपका रहेगा, ये आप बस मीटर में कर लेंगे, 100 मीटर में कर लेंगे। और मैं कहूँगा समय बताइए, तो समय आप कहेंगे मुझे यहाँ से वहाँ जाने में पाँच सेकंड का समय लगेगा। ठीक, 100 मीटर की दूरी तय करने में आप कहेंगे मुझे पाँच सेकंड का समय लगेगा। तो बस क्या होगा ना, जो डिस्टेंस होगा ये मीटर में होगा और जो समय होगा ना इसको आपको सेकंड में लिखना होगा। किसमें लिखना होगा? सेकंड में। अगर मीटर में दूरी लेते हैं, सेकंड में समय लेते हैं, तो जो आपका चाल आएगा ये किसमें आ जाएगा, तो ये चाल जो आपका आ जाएगा ये 20 मीटर प्रति सेकंड आ जाएगा, यानी कि चाल आपका मीटर पर सेकंड में आ जाएगा। ठीक है, तो बस इसमें क्या होता है, किलोमीटर में क्या होता है, किलोमीटर प्रति घंटा में जो आपका दूरी होता है वो किलोमीटर में दिया होता है और जो आपका चाल होता है ना वो किलोमीटर प्रति घंटा में दिया होता है। अगर ऐसा कंडीशन बन रहा है तो उस समय जो आपका स्पीड आएगा किलोमीटर प्रति घंटे में होगा, और मीटर पर सेकंड की बात कहेंगे तो जो आपका दूरी होगा मीटर में होगा, समय आपका सेकंड में होगा, तो इस केस में जो स्पीड आएगा ये मीटर पर सेकंड में आएगा। ठीक, तो ये दोनों चीजों को आप लोग ध्यान रखेंगे। इसको ध्यान ध्यान क्यों रखना है, कभी-कभी क्या होता है ना कि जैसे आपको दूरी को दे दिया जाएगा किलोमीटर में और समय को दे दिया जाएगा मिनट में, तो उस समय को उस समय क्या हो करना होगा, दोनों को एक फॉर्म में लाके आपको चीजों को करना होगा। वो हम लोग क्वेश्चंस में देखेंगे कैसे क्वेश्चन आपके सामने आ रहे हैं। अभी यहाँ पे सबसे इंपॉर्टेंट है, कभी-कभी क्या होता है आपको जैसे वहाँ पे 20 मीटर पर सेकंड दिया है ना, आपका ऑप्शन आप देखेंगे ना, क्वेश्चन को सॉल्व करेंगे तो आपका आंसर आएगा 20 मीटर प्रति सेकंड। ठीक, लेकिन कोई भी ऑप्शन में 20 मीटर प्रति सेकंड होगा ही नहीं। वहाँ क्या कर देंगे ये लोग, ये ऑप्शन को किलोमीटर प्रति घंटा में कर देंगे, या फिर किलोमीटर प्रति घंटे में आंसर आएगा और आपका ऑप्शन मीटर पर सेकंड में होगा। तो वहाँ क्या होगा, वहाँ पे आपको चेंज करना आना चाहिए। किलोमीटर प्रति घंटा को मीटर पर सेकंड में कैसे ले जाएँगे ये आना चाहिए, मीटर पर सेकंड को किलोमीटर में कैसे लाएँगे ये भी आपको पता होना चाहिए। तो इसको हम लोग करेंगे, देखिए कैसे होगा, एकदम बेसिक से मैं करूँगा, उसके बाद एक शॉर्ट ट्रिक देते हुए हम लोग आगे बढ़ेंगे। देखिए एक किलोमीटर में कितना मीटर होता है, तो आप कहेंगे सर एक किलोमीटर बराबर एक हजार मीटर होता है। कितना होता है, तो एक किलोमीटर में एक हजार मीटर होता है। अब एक घंटे की बात करनी है तो मैं कहूँगा एक घंटा बराबर क्या होगा, तो एक घंटा बराबर आपको पता है मिनट की बात करेंगे तो साठ मिनट होता है, और सेकंड की बात करेंगे तो एक मिनट में साठ सेकंड होते हैं। तो अगर साठ मिनट की बात कहेंगे तो आप कहेंगे साठ गुणे का साठ, यानी कि आपका छत्तीस सौ सेकंड हो जाएगा। ठीक, क्या हो जाएगा, एक किलोमीटर बराबर एक हजार मीटर और एक घंटा बराबर छत्तीस सौ सेकंड। अच्छा, अब स्पीड आप देख रहे हैं किलोमीटर प्रति घंटा में। किलोमीटर प्रति घंटा कहने का मतलब है अगर आप एक किलोमीटर की दूरी चलते हैं, कितना, एक किलोमीटर की दूरी चलेंगे और एक घंटे का समय आपको लगता है, तो आपका स्पीड क्या हो जाएगा, आपका स्पीड हो जाएगा एक किलोमीटर प्रति घंटे का, ठीक, ये हो जाएगा। अच्छा, अब मैं कह रहा हूं ना, इस किलोमीटर को बदलिए, किलोमीटर को मीटर में बदलेंगे तो ऊपर आपका एक हजार हो जाएगा, और जब घंटे को सेकंड में बदलेंगे तो नीचे आपका छत्तीस सौ हो जाएगा, ठीक है। तो अब देखिए, अब जो डिस्टेंस है ये आपका मीटर में चला गया, अब जो ये समय है ये आपका सेकंड में चला गया। अब इसको जैसे ही सॉल्व करेंगे, दो जीरो से दो जीरो कटेगा, दो से पांच बार में दस कटेगा और दो से आपका अट्ठारह बार में छत्तीस कट जाएगा। तो जो आपका स्पीड यहाँ पे किलोमीटर प्रति घंटा में आ रहा था, ये अब कितना हो जाएगा, पांच बट्टे का अट्ठारह मीटर प्रति सेकंड। क्या हो जाएगा, पांच बट्टे का अट्ठारह मीटर प्रति सेकंड। यानी कि अगर आपसे कहा जाए कि एक किलोमीटर प्रति घंटे की स्पीड है, आपसे कहा जाए आपकी जो स्पीड है, आपकी जो स्पीड है ये आपकी स्पीड है एक किलोमीटर प्रति घंटे की, ठीक। तो आप क्या कहेंगे, अच्छा अगर ऐसा है तो मेरा मीटर पर सेकंड में क्या हो जाएगा, आपको इस स्पीड को जो आपका एक किलोमीटर प्रति घंटे का है, इसको जैसे ही आप पांच बट्टे अट्ठारह से गुणा करेंगे, इस स्पीड को जैसे ही पांच बट्टे अट्ठारह से गुणा करेंगे तो ये आपका स्पीड क्या हो जाएगा, मीटर पर सेकंड में कितना हो जाएगा, ये आपका हो जाएगा पांच बट्टे का अट्ठारह मीटर पर सेकंड आपकी स्पीड हो जाएगी। यानी कि किलोमीटर प्रति घंटा को जब आपको मीटर में बदलना है तब पांच बट्टे के अट्ठारह से गुणा करना होगा, ठीक। अच्छा, अब रिवर्स के केस में क्या हो जाएगा, अगर रिवर्स हो, मीटर पर सेकंड को किलोमीटर में बदलना हो तो बस इसको उल्टा कर दीजिएगा और अट्ठारह बट्टे पांच से गुणा कर दीजिएगा, ठीक। ये चीज आपको समझ में आया होगा। हमने क्या किया है, डिस्टेंस को किलोमीटर से मीटर में ले गए और स्पीड घंटे को सेकंड में ले आए, तो स्पीड हमारा मीटर पर सेकंड में आया। अब देखिए शॉर्ट में मैं अगर आपसे लिखवाऊंगा तो क्या होगा ना, अगर आप किलोमीटर प्रति घंटे को, किलोमीटर प्रति घंटे को पांच बट्टे अट्ठारह से गुणा कर देंगे, ठीक है, कोई भी स्पीड हो अगर किलोमीटर प्रति घंटा में है, पांच बट्टे अट्ठारह से आप गुणा कर रहे हैं तो ये स्पीड आपका मीटर पर सेकंड में बदल जाएगा। किस में बदल जाएगा, तो ये स्पीड आपका जो है ये आपका मीटर पर सेकंड में बदल जाएगा, ठीक। अच्छा, अगर ऐसे ही बात करूं, आपकी स्पीड मान लीजिए मीटर पर सेकंड में दी हुई है, ठीक है, मीटर पर सेकंड में दी हुई है, तो आपको क्या करना है, देखिए अगर 18 यहां लेते आए, 5 यहां लेके चले जाए तो क्या हो जाएगा, इसको 18 बट्टे पांच से जैसे ही गुणा करेंगे तो ये आपका स्पीड जो है ये आपका किलोमीटर प्रति घंटा में चला जाएगा, ठीक है। बस इसको आपको याद रखना है और बहुत ज्यादा ही इसमें नहीं फंसना है, कैसे हो रहा है क्या हो रहा है, ठीक है, बस इसको आपको ध्यान रखना है।
अच्छा, अब थोड़ा सा क्या होता है ना, कभी कभी कंफ्यूजन होती है कि पांच बट्टे अठारह कब होगा, अठारह बट्टे पांच कब होगा, इस बात की हमेशा बच्चों में कंफ्यूजन रहती है। तो देखिए आपको मैं एक तरीका बता रहा हूं, किलोमीटर बड़ा होता है और मीटर आपका छोटा होता है, यानी कि बड़ा से छोटा करना है आपको, बड़े से छोटे की तरफ जाना है, तो ऊपर आप छोटी संख्या रखिएगा यानी कि पांच को रखिएगा। ठीक, किलोमीटर मीटर आपका छोटा होता है, किलोमीटर बड़ा होता है, तो अगर छोटे से बड़ा होना है तो ऊपर आप बड़ी संख्या यानी कि 18 को रखिएगा। ठीक है, तो ये रहा आपका मीटर पर सेकंड और किलोमीटर प्रति घंटा को बदलने का तरीका। ठीक है, इसको बदलने का तरीका आपका ये रहा। अगर मैं आपको क्वेश्चन दिखाऊंगा ना तो चीजें आपको और क्लियर होंगी कि क्वेश्चन कैसे पूछा जाता है और करना कैसे होता है इसको। ठीक है, जैसे अगर मैं इस क्वेश्चन को आपको दिखाऊं तो ये क्वेश्चन आपको बड़ी ही अजीब सा दिख रहा होगा। देखिए, कहा गया है एक व्यक्ति की गति किलोमीटर प्रति घंटा में क्या है जो 1000 मीटर की दूरी, यानी कि सबसे पहले आप डिस्टेंस नोट करेंगे, डिस्टेंस आपको पता चला है कितना है, तो डिस्टेंस आपका जो है ये 1000 और ये मीटर में है, ध्यान रखिएगा डिस्टेंस आपको मीटर में दिया गया है। अच्छा, और इसको चलने में इसे 10 मिनट का समय लग रहा है। अब समय है आपका मिनट में, यानी कि जो आपका समय है, आपका टाइम है, आपका टी है, ये आपका मिनट में है, यानी कि 10 मिनट का समय लग रहा है। ठीक, अच्छा, अब इसमें क्या करना होता है, इसमें आपको चीजों को बदलना होगा और बदल के एक फॉर्म में लेके आना होगा। अब बदल के एक फॉर्म में कैसे लेके आएंगे, आपसे यहां पे जो आपकी स्पीड पूछी गई है ये किलोमीटर प्रति घंटा में पूछी गई है। स्पीड किस चीज में पूछी गई है, किलोमीटर प्रति घंटा में। अब देखिए एक तरीका आपके पास क्या है कि इस दूरी को आप किलोमीटर में बदल दीजिए। तो अगर आप 1000 को किलोमीटर में बदलेंगे तो ये आपका एक किलोमीटर हो जाएगा। ठीक, एक किलोमीटर दूरी हो जाएगी। और समय आपका मिनट में है, तो समय आपका मिनट में है तो इसको आपको घंटा में बदलना पड़ेगा। इसको किलोमीटर में बदले हैं तो इसको घंटा में बदलना होगा। अब ये घंटे में कैसे बदलेगा, तो बहुत से बच्चों को इसमें भी कंफ्यूजन होता है। देखिए क्या होता है आपका, आपको मैं बताऊं 60 मिनट बराबर क्या होगा, तो आप कहेंगे अगर 60 मिनट होता है तो ये बराबर होता है एक घंटे के। ठीक, अगर मैं आपसे कहूं एक मिनट है तो, तो आप कहेंगे अगर एक मिनट है तो ये बराबर हो जाएगा एक बट्टे के साठ घंटे के। ठीक है, अगर मैं आपसे कहूं कि 10 मिनट है तो, तो आप क्या कहेंगे 10 मिनट ही तो है, तो यहां पे आप 10 से गुणा कर दीजिए, एक मिनट बराबर एक बट्टे का 60, तो 10 मिनट बराबर 10 बट्टे का 60, यानी इससे ये कटा तो आप कहेंगे एक बट्टे का 6 घंटा होगा। ठीक है, कितना हो जाएगा, तो जो समय आपका हो जाएगा ये आपका एक बट्टे का 6 घंटा हो जाएगा।
ठीक, ऐसे हो गया, हमने दूरी को भी बदल लिया, हमने समय को भी बदल लिया। अब हमें क्या चाहिए था, हमें चाहिए था स्पीड। आपको पता है स्पीड बराबर क्या होता है, आप कहेंगे स्पीड बराबर डिस्टेंस बट्टे का टाइम, ये फॉर्मूला होता है। डिस्टेंस भी आपका किलोमीटर में और समय भी आपका घंटा में, तो ये आपका एक है बट्टे में छह, तो ये छह आपका इधर ऊपर चढ़ जाता है, तो क्या हो जाएगा, ये आपका हो जाएगा छह किलोमीटर प्रति घंटे का। ठीक है, स्पीड क्या हो जाएगा, स्पीड आपका छह किलोमीटर प्रति घंटे का हो जाएगा। ठीक है, ये आपका एक तरीका था, ऐसे आपने कर लिया। अच्छा, अब एक चीज देखिए क्या हो जाएगा, स्पीड आपका ऑप्शन ए यहां पे सही जवाब हो जाएगा। इसको करने का एक और तरीका होता है, क्या होता है ना कि हम पहले स्पीड को मीटर पर सेकंड में लेते हैं। देखिए दिक्कत कहाँ होती है ना, सबसे पहले हमें इस चीज को भी सीखना होता है कि कहाँ पे बच्चे फंसते हैं। तो बच्चे पता है कहाँ फंस जाएंगे, इस मिनट को ना जब वो घंटा में कन्वर्ट करते हैं तो यहाँ पे बच्चे फंस जाते हैं। तो इसको हम लोग क्या कराते हैं कि मिनट को घंटा में ना करके मिनट को सेकंड में क्यों ना कन्वर्ट करा दिया जाए। कभी भी छोटे वैल्यू में कन्वर्ट करना आसान होता है, बड़े वैल्यू में कन्वर्ट करना थोड़ा सा टाइम टाइम टेकिंग नहीं होता है, बस कंफ्यूजिंग होता है। देखिए आप सबको पता है एक मिनट बराबर साठ सेकंड होता है। तो आपसे अगर मैं पूछूं दस मिनट बराबर, तो आप कहेंगे दस मिनट बराबर आपका छह सौ सेकंड होगा। कितना होगा, छह सौ सेकंड होगा। अच्छा, डिस्टेंस आपका मीटर में था और समय आपका सेकंड में आपने कर दिया है, तो आपसे मैं कहूं कि अच्छा अब स्पीड को आप मीटर पर सेकंड में बताइए, तो आप क्या करेंगे, देखिए आप कहेंगे स्पीड बराबर, स्पीड बराबर ऊपर डिस्टेंस लिखेंगे जो कि एक हजार है और नीचे आप समय लिखेंगे जो कि 600 सेकंड है। कितना है, 600 सेकंड। ये दो जीरो से यहां के दो जीरो, दो से तीन बार में छह और दो से पांच बार में दस कट जाएगा, तो स्पीड बराबर क्या हो जाएगा, ये आपका पांच बट्टे का तीन मीटर पर सेकंड हो जाएगा। क्या हो जाएगा, स्पीड आपका पांच बट्टे का तीन मीटर पर सेकंड हो जाएगा। अब देखिए ये हो सकता है आपको लगे कि ये लेंदी हो रहा है, लेकिन ये बहुत ही आसान हो जाता है। किसी भी चीज को छोटा करना आसान होता है, उसको बड़े में चेंज करने से आसान होता है कि छोटा कर दीजिए। किसी भी चीज को छोटा करना आसान होता है, आपको पता है किसी भी चीज को तोड़ना आसान होता है बजाय कि उसके जोड़ने के। यहाँ पे भी यही कॉन्सेप्ट चलता है, लेकिन यहाँ पे एक क्या होगा ना, आपको कहा जाएगा कि आपसे तो मैंने स्पीड पूछा है किलोमीटर प्रति घंटा में, आप तो स्पीड बता रहे हैं मीटर पर सेकंड में, तो आप कहेंगे ठीक है अगर ऐसा है तो मुझे तो पता है मीटर पर सेकंड को किलोमीटर प्रति घंटा में कैसे बदलते हैं। तो देखिए आपको अगर स्पीड पांच बट्टे तीन मीटर पर सेकंड का दिया है तो आपको मैंने बताया है ये छोटा है इसको बड़ा करना है, तो बड़ा करना है तो आपको क्या करना है, ऊपर बड़ी वाली संख्या यानी कि अठारह रखिएगा, नीचे छोटी वाली संख्या यानी कि पांच रखिएगा। इस पांच से ये पांच कटेगा, तीन से अठारह छह बार में कटेगा, तो यही स्पीड आपका छह किलोमीटर प्रति घंटे का हो जाएगा। ठीक, तो ये आपको ऐसे क्वेश्चन को करना है।
ये मेथड आपका आसान है, लेकिन बहुत से बच्चे सोचते हैं कि सर इससे करके दिखाइए, तो दोनों मेथड मैंने करके दिखाया है। ये क्वेश्चन बहुत ही सिंपल है, आपको लग रहा होगा कि कितना टाइम लग गया, नहीं, इस चीज को समझाया जा रहा है, समझने में टाइम लगेगा, क्योंकि अगर अभी नहीं समझाएंगे और अभी आप लोग नहीं समझेंगे ना तो आगे चल के बहुत दिक्कत आने वाली है। हर जगह दिक्कत आएगा, कहीं भी स्पीड मीटर में दिया और आपको समय किसी और चीज में दे दिया तो इसमें बच्चे कंफ्यूज होने लगते हैं। तो इसको यहीं पे क्लियर करिएगा, जितना क्लियर करेंगे उतना ही आपको आगे चल के मजा आने वाला है। हाँ, अब यहां देखेंगे, यहां ये आपका एकदम जनरल सा क्वेश्चन है। एक रेलगाड़ी है, 75 किलोमीटर प्रति घंटा की औसत गति से चल रही है, उसे 1050 किलोमीटर की दूरी तय करने में आपसे पूछा जाएगा कितना समय लगेगा। अब ये आपका एकदम बेसिक सा सवाल है, ठीक। तो इस एकदम बेसिक से सवाल को आपको कैसे करना, बस फॉर्मूले का यूज करना है। आपको समय पूछा गया है ना, ठीक है, समय बराबर क्या होता है, तो समय बराबर कहेंगे आप जो दूरी है वो और बट्टे में आप चाल को लिखेंगे। ये तो आपका एकदम बेसिक फॉर्मूला है। क्वेश्चन में आपको दूरी 1050 किलोमीटर की दिख रही है और चाल आपको 75 का दिख रहा है, बस इसको बदल देना है ना मीटर पर सेकंड, सॉरी यहां तो समय पूछा गया है तो समय आपसे घंटे में ही पूछा गया है। 15 से काटेंगे, 15 पचे 75 और 15 सत्ते 105, यानी कि ऊपर 70 हो गया। 5 से काटेंगे 14 बार में 70 कट जाएगा, यानी कि ये 14 घंटा आएगा। अब ये 14 घंटा क्या है, तो इस गाड़ी को 1050 किलोमीटर की दूरी तय करने में अगर 75 की रफ्तार से चल रही है तो आप कहेंगे इसको 14 घंटे का समय लगेगा, यानी कि ऑप्शन डी आपका सही जवाब यहां पे होगा। तो ये कुछ बेसिक बेसिक से सवाल होते हैं जो कि सीखने के लिए बहुत ही जरूरी होते हैं। भले आपको फॉर्मूला पता है तो क्या हुआ, लेकिन सीखना फिर भी आपको पड़ता है। जब तक सीखेंगे नहीं आगे करेंगे कैसे। अब जैसे देखिए एक और छोटा सा सवाल इसी पे, इसी फॉर्मूले पे एक और छोटा सा सवाल है। ये कुछ एक आध सवाल, चार सवाल, पांच सवाल हम लोग करेंगे, जिससे बेसिक कॉन्सेप्ट, कुछ बच्चे ऐसे होंगे ना जिनको एकदम बेसिक आता होगा, ये सब जानते होंगे, लेकिन सबको नहीं आता होगा, सबको सिखाना है तो ये चीजें भी आपको सिखानी होगी। अब जैसे यहां पे कहा गया है कोई कार है जो सात घंटे में 420 किलोमीटर की दूरी तय करती है, ठीक। तो आपसे मैं पूछूंगा उसका स्पीड बता दीजिए, तो आप कहेंगे सर इसका स्पीड जो हो जाएगा, आपको यहां पे दूरी दी गई है, आपको दूरी दिया गया है और आपको समय दिया गया है, तो आप कहेंगे दूरी 420 किलोमीटर की है और समय आपकी सात घंटे का है, तो काटेंगे सात छके बयालीस, यानी कि 60 किलोमीटर प्रति घंटा इसका स्पीड हो जाएगा, ठीक है, 60 किलोमीटर प्रति घंटा इसका हो जाएगा स्पीड। अच्छा, क्वेश्चन में कहा गया है दूरी को छह घंटे में तय करने के लिए गति कितनी बढ़ानी होगी। अब मैं आपसे कहूं कि आप सात घंटे में भले 420 किलोमीटर जाते थे, ठीक है, लेकिन अभी क्या करना है, अभी इस दूरी को छह घंटे में किसी भी हालत में आपको तय करना होगा। तो आप कहेंगे ठीक है, अगर छह घंटे में ही जाना है तो मुझे थोड़ा सा स्पीड बढ़ा लेना होगा। यही तो होता है, ये तो सबको पता है। अगर दूरी है उसको जल्दी तय करना चाहते हैं तो स्पीड बढ़ाइए। तो क्या है देखिए, अगर मैं आपसे कहूं, ये तो पहले केस का स्पीड हो गया, मैं दूसरे केस की स्पीड की बात करूंगा तो कैसे करेंगे। दूसरे केस में क्या है, दूसरे केस में जो आपकी दूरी है ये तो 420 किलोमीटर की है, ठीक, ये दूरी आपकी 420 किलोमीटर की है, लेकिन इस दूरी को आपको सिर्फ और सिर्फ 6 घंटे में तय करना है। कितने देर में तय करना है? इस दूरी को आप सिर्फ 6 घंटे में तय करेंगे। तो अगर दूरी को सिर्फ 6 घंटे में तय करना है तो आप कहेंगे ठीक है छह सत्ते बयालीस, यानी कि मेरा स्पीड होना चाहिए वो 70 किलोमीटर प्रति घंटे का होना चाहिए, ठीक। तो देखिए आपसे पूछा गया है कि स्पीड कितना बढ़ाना होगा, यानी कि पहले आप 60 से चल रहे थे, अब 70 से चलना है, तो आपको दिखेगा कि आपको स्पीड को 10 किलोमीटर प्रति घंटा बढ़ाना होगा, ठीक है। ये कोई बहुत बड़ा सवाल नहीं है, लेकिन हाँ एक सवाल है जिसको सीखना जरूरी है। तो आपका ऑप्शन बी यानी कि 10 किलोमीटर प्रति घंटा आपका यहाँ पे आंसर हो जाएगा, ठीक है। ऐसे ही छोटे छोटे सवाल से मिलके आपका बड़ा सवाल बनेगा, इस बात का ध्यान रखिएगा। चलिए अब ऐसे ही एक और क्वेश्चन मैं आपको दिखा दूं। ये सब बेसिक है, एकदम बेसिक जो कॉन्सेप्ट होते हैं ना, छोटा छोटा speed time distance का फॉर्मूला यूज करना, कैसे यूज होगा, कब समय निकाला जाता है, समय कैसे निकाला जाता है, और ये बाकी चीजें ऐसे ही आपकी आती हैं। तो देखिए अब इस सवाल को हम लोग करेंगे, तो इस सवाल में आपको दिख रहा है एक कार है, ठीक, और कार 40 किलोमीटर प्रति घंटा की चाल से कोई दूरी तय करने में 9 घंटे का समय लगाती है। तो आप देखेंगे आपको क्या पता है, आप कहेंगे मुझे इसका स्पीड पता है। स्पीड कितना है, तो आप कहेंगे स्पीड आपका 40 किलोमीटर प्रति घंटे का है। आपको यहां पे समय पता है, समय कितना है, तो समय आपका 9 घंटे का है, ठीक। अच्छा, इसी क्वेश्चन में कहा गया वही दूरी जब 20 मीटर प्रति सेकंड की चाल से चलने चलने में वह कितना समय लेगी, और समय को आपको घंटे में बताना है कि घंटे में कितना समय लगेगा। अब ये क्या सवाल हुआ, तो आप देखेंगे इसमें अब आपको सोचना है क्या क्या आपको चाहिए। आपको दूसरे केस में आपको बस चाल दिया गया है और दूसरे केस में आपसे समय पूछा गया है, यानी दूरी मुझे पता करनी होगी। तो दूरी आप कहां से पता करेंगे, देखिए आपको स्पीड दिया गया है पहले केस में और आपको समय भी दिया गया है, तो इन दोनों चीजों का इस्तेमाल करके आपको पता है दूरी बराबर चाल गुणे का समय। बार बार फॉर्मूला इसलिए लिख रहे हैं ताकि आप डायरेक्ट फॉर्मूला याद कर लें, ठीक। तो चाल आपको पता है 40 का है और समय आपको 9 घंटे का लग रहा है, तो या आप कहेंगे 9 चौके 36 यानी कि 360 किलोमीटर की आपकी दूरी है। क्या है? 360 किलोमीटर की आपकी दूरी है। अच्छा, अब इसी दूरी को आपको जो दूसरा स्पीड है आपका, आपका जो दूसरा स्पीड इस क्वेश्चन में दिया जा रहा है वो है 20 मीटर पर सेकंड का। क्या है? 20 मीटर पर सेकंड से आपको तय करना है। इस स्पीड को, इस दूरी को आपको 20 मीटर प्रति सेकंड से तय करना है। अच्छा, अब क्वेश्चन में एक कंडीशन और है। क्या कंडीशन है कि समय को आपको घंटे में बताना है।
तो अब आप यहाँ पे क्या कर सकते हैं, सबसे पहले आप ये सोचेंगे। देखिए आपके पास दूरी है किलोमीटर में, ठीक, स्पीड है आपका मीटर पर सेकंड में और समय मुझे चाहिए घंटा में, ठीक। तो घंटे में समय कब आएगा, जब आपका दूरी जो है ये आपका किलोमीटर में हो और चाल जो है ये आपका अगर किलोमीटर प्रति सेकंड प्रति घंटा है, अगर आपका चाल किलोमीटर प्रति घंटा है तब आपका समय घंटे में आएगा, ठीक। तो आप क्या करेंगे, आप सबसे पहले इस स्पीड को बदलेंगे किलोमीटर प्रति घंटा में। अच्छा, अब स्पीड बदलेगा कैसे, तो देखिए मीटर पर सेकंड में है, इसको किलोमीटर में बदलना है तो सबसे पहले देखिए मीटर बड़ा है कि किलोमीटर, तो आप कहेंगे किलोमीटर बड़ा है, यानी मुझे इस स्पीड को बढ़ाना है। तो कैसे करेंगे, आप ऊपर 18 को रखिएगा और नीचे 5 को रखिएगा। ये बस समझने का एक तरीका है। 5 से काटेंगे 4 बार में कट जाएगा, 18 चौक क्या हो जाएगा, तो ये हो जाएगा 72, यानी कि जो आपकी स्पीड हो जाएगी ये 72 किलोमीटर प्रति घंटे की हो जाएगी। स्पीड कितनी हो जाएगी, स्पीड आपकी दूसरे केस में 72 किलोमीटर प्रति घंटे की हो जाएगी। डिस्टेंस आपको दिया है, आपको बस समय निकालना है। समय बराबर तो आप कहेंगे दूरी बट्टे में चाल, तो मैं कहूँगा दूरी कितना, तो दूरी आप ऑलरेडी निकाल चुके हैं 360 का, और चाल आपका यहां से पता चल गया 72 किलोमीटर प्रति घंटे का, तो आप इसको 72 से डिवाइड कर देंगे, ठीक। 72 से सीधा सीधा 5 बार में कट जाएगा, यानी कि 5 घंटे का समय लगेगा। अगर आप इस दूरी को 20 मीटर पर सेकंड में जाते हैं, ध्यान रखिएगा स्पीड आपका मीटर पर सेकंड में था। अब ये मीटर पर सेकंड किलोमीटर प्रति घंटा, इस चीज को अच्छे से यहीं पे आप देख लीजिएगा कि किसको कब पांच बट्टे अठारह से गुणा करना है और किसको कब अठारह बट्टे पांच से गुणा करना है। ये बहुत ज्यादा आगे चल के यूज होगा, सबसे ज्यादा ये यूज होगा आपका ट्रेन में, क्योंकि ट्रेन आपकी जो होती है ना, ट्रेन की लंबाई किलोमीटर में नहीं होती है, ट्रेन की लंबाई मीटर में होती है, और जो ट्रेन का चाल होता है ना ये किलोमीटर प्रति घंटा में होता है, तो वहां पे चल के बहुत ज्यादा ये यूज होने लगता है, ठीक है। तो यहाँ पे मैं कुछ चीजें आपको कहूंगा जो कि आपको डायरेक्ट याद कर लेंगे तो ज्यादा बेटर होगा। अब वो कौन सी चीजें होंगी, तो सबसे पहले मैं देख लूं कोई और सवाल है अपने पास। अच्छा, इसके बाद चलेंगे हम लोग दूसरे औसत चाल पे। देखिए, अगर मैं आपसे कहूं कि आपका स्पीड है 5 मीटर प्रति सेकंड का, ठीक, आपको कहूं आपका स्पीड है 5 मीटर प्रति सेकंड का, तो आप कहेंगे इसको मैं कहूंगा किलोमीटर प्रति घंटे में बदलिए, तो किलोमीटर प्रति घंटे में बदलने के लिए आपको इसको अठारह बट्टे पांच से गुणा करना होगा, और जैसे ही गुणा करेंगे तो आपका जो स्पीड हो जाएगा ये आपका हो जाएगा 18 किलोमीटर प्रति सेकंड का, सॉरी 18 किलोमीटर प्रति घंटा। यानी कहने का मतलब है अगर आपका स्पीड 5 मीटर प्रति सेकंड है और इसको किलोमीटर में बदलेंगे तो ये बदल के हो जाएगा 18 किलोमीटर प्रति घंटे का, ठीक। कितना हो जाएगा ये आपका 18 किलोमीटर प्रति घंटा हो जाएगा।
ठीक है, ऐसे ही आप चेंज करेंगे तो आपको 10 मीटर प्रति सेकंड, ये कुछ चीजें आपको याद कर लीजिएगा। ठीक है, 10 का याद कर लीजिएगा, 15 का याद कर लीजिएगा, 20 का याद कर लीजिएगा, यहां तक आप याद कर लीजिएगा। इससे ज्यादा भी आप याद कर सकते हैं, 25 का भी याद कर लीजिएगा। वैसे याद करने के लिए कुछ करना नहीं है, देखते जाइए कैसे आप लोग करेंगे। मैं आपको यहाँ पे एक छोटा सा ट्रिक दूंगा ना, तो अगर एक याद है तो सबका सब आप लोग आराम से निकाल लेंगे। देखिए क्या है, ये आपका 5 मीटर प्रति सेकंड है, ये 18 किलोमीटर प्रति घंटा है। यानी कि अगर मैं आपसे कहूं आपकी स्पीड 5 मीटर प्रति सेकंड की है तो आप कहेंगे ठीक है मेरी स्पीड 18 किलोमीटर प्रति घंटा की है। अगर मैं आपसे कहूं आपका स्पीड 18 किलोमीटर प्रति घंटा है तो आप कहेंगे ठीक है मेरा स्पीड 5 मीटर प्रति सेकंड का है। अब मैं कहूं कि चलिए बताइए अगर स्पीड 10 मीटर प्रति सेकंड का है तो क्या होगा, तो आप कहेंगे 5 दूने का 10, तो इसी तरह से 18 दूने का 36 किलोमीटर प्रति घंटा। ठीक, ऐसे डायरेक्ट बहुत ज्यादा नहीं सोचना है। अगर मैं कहूं स्पीड 15 मीटर पर सेकेंड तो आप कहेंगे ठीक है 5 तिया 15 तो 18 तिया क्या हो जाएगा 54 किलोमीटर प्रति घंटा। ठीक, ऐसे ही फिर से हो जाए कि 20 मीटर प्रति सेकंड, तो आपको यहां पे दिख रहा होगा 5 चौके 20 तो 18 चौके क्या हो जाएगा 72 किलोमीटर प्रति घंटा। अगर यही स्पीड आपका 25 मीटर प्रति सेकंड का हो जाए तो क्या हो जाएगा, आप देखेंगे 5 पंजे 25 तो 18 पच्चे 90 किलोमीटर प्रति घंटा। ठीक है, तो ये कुछ चीजें आप लोग याद कर लीजिएगा। अगर याद नहीं है ना, इसको भी जानते हैं, 5 वाला जानते हैं, तो ये 5 10 15 20 तो 25 तो आपका आ ही जाएगा। ठीक है, और इसको इसलिए कह रहे हैं क्योंकि ये सबसे ज्यादा यूज होगा आपका, पूरा चैप्टर आप देखेंगे ना तो सबसे ज्यादा आपका ये सारी चीजें यूज होंगी। ठीक, तो ऐसे आपको चीजों को कुछ याद कर लेना है। ठीक है, तो और उसके बाद आपको चीजों को अपने हिसाब से बदलते रहना है। ठीक, ये कुछ बेसिक से क्वेश्चन थे, आपको कुछ और भी क्वेश्चन मैं करा दूंगा या फिर देखेंगे कुछ करेंगे कुछ और भी क्वेश्चन आप बेसिक बेसिक से, एकदम बेसिक से क्वेश्चन, जैसे स्पीड ये है तो टाइम ये है, जो कि पूरे के पूरे कॉन्सेप्ट पूरा का पूरा चैप्टर में यूज होगा। ठीक है, ये बिल्कुल बेसिक चीजें हैं और इसकी जानकारी बस बेसिक बेसिक आपको होनी चाहिए। ठीक, चलिए तो अब यहां से हम लोग चलेंगे, इस बेसिक को छोड़ेंगे और थोड़ा सा आगे बढ़ेंगे, और थोड़ा सा आगे बढ़ेंगे तो हम कहां पे पहुंच जाएंगे, हम इससे थोड़ा सा आगे बढ़ेंगे तो हम पहुंच जाएंगे एवरेज स्पीड पे। किस पे पहुंच जाएंगे, एवरेज स्पीड पे। तो अब एवरेज स्पीड क्या होता है, इसको आप लोग हिंदी में औसत चाल भी कहते हैं। क्या कहते हैं, औसत चाल। तो अब ये औसत चाल क्या होता है इसके बारे में थोड़ा सा हमको सीखना है। ठीक, ये सारी चीजें अभी इससे पहले जो चल रही थी ये एकदम बेसिक था। ठीक है, अब असली चैप्टर में समझिए हम लोग यहां से घुसना शुरू करेंगे चैप्टर में। ठीक है, तो औसत चाल क्या होता है, अब देखिए स्पीड के बारे में बात करूंगा तो स्पीड क्या हो रहा है, देखिए अगर मैं बाइक पे बैठा हूँ, जनरली हम लोग बाइक वाले ही हैं, स्कूटी, बाइक, स्कूटी, साइकिल, ठीक है, कार वाले अभी नहीं हुए हैं, जिस दिन जॉब करेंगे कार वाले भी हम लोग हो जाएंगे, ठीक। देखिए तो क्या होगा, आपसे मैं कहूं कि आप बाइक चला रहे हैं, ठीक, और बाइक आपकी चल रही है, तो आपने मीटर में देखा, अच्छा मीटर में मेरा स्पीड दिखा रहा है 20 किलोमीटर प्रति घंटे का, यानी कि एक घंटे में आप अगर ऐसे चल रहे हैं तो 20 किलोमीटर जाएंगे, ठीक है। अच्छा, अब मान लीजिए आगे चल के कहीं आप रुके हुए हैं, तो रुके हुए हैं तो आपका मीटर भी जीरो दिखा रहा है, और रुके हैं तो आप बिल्कुल कुछ चल ही नहीं पा रहे हैं, तो चल नहीं पा रहे हैं तो उस केस में स्पीड क्या हो जाएगा, उस केस में जो आपका स्पीड है वो जीरो किलोमीटर प्रति घंटे का हो जाएगा, यानी कि आप रुके हुए हैं, ठीक। तो औसत चाल क्या होगा, अब देखिए मान लीजिए मैं यहां से निकला, आप यहां से निकले और स्कूल की तरफ आपको जाना है, ठीक है, स्कूल जा रहे हैं तो आपको क्या हुआ, आपका स्कूल पता चला कि यहां से जब ये आपका घर है और ये आपका स्कूल है, ठीक, और यहां से यहां तक की दूरी है पांच किलोमीटर की, ठीक है, यहां से यहां तक की दूरी है पांच किलोमीटर की, ठीक। अच्छा, तो आप घर से निकले हैं कितने बजे, आठ बजे, ठीक है, मान लीजिए आप घर से आठ बजे निकले हैं, आपको नौ बजे यहां पे पहुंचना है, आपको यहां से यहां एक घंटे में जाना है, ठीक। तो अगर आप मान लीजिए लगातार चले जा रहे हैं, चले जा रहे हैं, चले जा रहे हैं, तो आपका स्पीड क्या हो जाएगा, आप कहेंगे मेरा स्पीड हो गया पांच किलोमीटर प्रति घंटे का, ठीक। अच्छा, अब कुछ बच्चे क्या करते हैं, जैसे स्कूल के लिए यहाँ से निकले, लेकिन पता चला कि अच्छा यहाँ पे मैदान है, यहाँ पे पार्क है और यहाँ पे मैच चल रहा है, तो वो क्या करेंगे, यहाँ से निकलेंगे, यहाँ पहुंच जाएंगे, ठीक। अब यहाँ पे देखेंगे कि आठ बजे निकले हैं, पांच किलोमीटर ही तो जाना है, बहुत ज्यादा दूर थोड़ी जो है, तो आप जाके कुछ देर पार्क में बैठे हुए हैं और पार्क में बहुत बढ़िया से मजा ले रहे हैं, और जब कितना हुआ, नौ बज के पचास मिनट हुआ, तो तुरंत आप लोग क्या किए, यहाँ से निकले और नौ पचास कह रहे हैं, आठ पचास हुआ, तुरंत यहां से निकले और दौड़ते दौड़ते स्कूल में पहुंच गए, ठीक। देखिए एक लड़का था, वो क्या किया, आराम से यहां से निकला और धीरे धीरे चलते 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 यहां तक पहुंचा है, ठीक। आप क्या किए हैं, आप यहां से पहले यहां गए हैं और यहां पे आराम से आराम किए हैं, और आराम करने के बाद यहां से क्या किए हैं, रॉकेट बन के यहां तक भागे हैं, भाग के यहां पे पहुंचे हैं। तो क्या हुआ, आपने देखा दोनों ही केस में दोनों बच्चे आठ बजे ही निकले और दोनों बच्चे नौ बजे ही स्कूल में पहुंचे, लेकिन एक क्या किया, एक कांस्टेंट चलता रहा और एक क्या किया, एक यहां पे जाके कुछ देर रुका और यहां पे चला, ठीक। देखिए अब यहां पे फाइनल क्या देखा जाएगा, आप कितने बजे घर से निकले और कितने बजे आप स्कूल में पहुंच गए। तो आप आठ बजे निकले और नौ बजे पहुंच गए। तो अगर मैं पूछूंगा इस बच्चे की स्पीड क्या है, तो आप कहेंगे औसत चाल की हम लोग बात कर रहे हैं, इस बच्चे की औसत चाल क्या है, तो आप कहेंगे अच्छा ये पांच किलोमीटर की दूरी चला है और इसको एक घंटे का समय लगा है, तो इसकी स्पीड क्या हो जाएगी, आप कहेंगे पांच किलोमीटर प्रति घंटा की।
मैं कहूँगा इस बच्चे की स्पीड क्या है, तो अब आपको ये नहीं देखना है कहाँ रुका था, क्या रुका था, कुछ नहीं, और कितना तेज भाग के आया है, दौड़ के आया है या भाग के आया है या चल के आया है, कोई फर्क नहीं पड़ता है। रुका है चाहे कुछ किया है उससे मुझे कोई फर्क नहीं पड़ेगा। अगर ट्रेन आपकी रुकती है चलती है कोई फर्क नहीं पड़ता है, बस आपको देखना है कितनी दूरी चला है, तो आप कहेंगे पांच किलोमीटर। कितने घंटे में चला है तो आप बस देखेंगे एक घंटे में चला है, तो ये आपका हो जाएगा, एक घंटे में चला है ना, तो ये आपका हो जाएगा औसत चाल कितने का, पांच किलोमीटर प्रति घंटे का। अब दोनों में अंतर क्या हुआ, अब ये भी पांच किलोमीटर आ गया, ये भी पांच किलोमीटर आ गया, इन दोनों में अंतर क्या है, देखिए इन दोनों में अंतर है ना कि ये लड़का लगातार चला है, ठीक, अगर कांस्टेंट चीजें चल रही हैं तो वो तो आपका स्पीड हो गया, ठीक। बीच में आपने ब्रेक किया, जैसे मान लीजिए यहां से यहां तक गया, ये मान लीजिए दो किलोमीटर प्रति घंटा की रफ्तार से ऐसे गया, यहां पे आराम भी किया कुछ देर, अब कितना देर आराम किया वो जाने। उसके बाद यहां से मान लीजिए हो सकता है दौड़ के भागा हो तो बीस की रफ्तार से भी भागा हो, बीस किलोमीटर प्रति घंटा की रफ्तार से। तो क्या हुआ, इसमें क्या था, इसमें स्पीड अलग अलग भी था, कुछ देर आप रुके भी थे, तो उससे कोई मतलब नहीं है कितना देर रुके थे, क्या हुआ, इसमें कई सारी चीजें एक चीज में इन्वॉल्व हो गई थी। कुछ देर ये रुका भी और एक बार स्लो चला, फिर से ये कुछ फास्ट चला, तो इसमें कई सारी चीजें आती हैं। हमको क्या मतलब है, औसत चाल में आपको बस इतना मतलब रखना है कि यहां से वहां पहुंचने में कितना समय लगा, ठीक। जैसे आपकी मान लीजिए ट्रेन है, कोई ट्रेन है और आपको पता चला ना ये ट्रेन सुपर फास्ट ट्रेन है और इसकी स्पीड 100 किलोमीटर प्रति घंटे की है, ठीक। तो आप देखते हैं ट्रेन हर समय 100 पे तो चलती नहीं है, उसको धीरे भी होना होता है, वो कभी तेज भी चलती है, कभी-कभी उसको जाके स्टेशन पे रुकने भी होते हैं। तो आपको क्या देखना होता है, आपको बस इनिशियल और फाइनल पे ध्यान देना होता है, यानी कि आपको बस देखना है अगर ट्रेन दिल्ली से चली है, ये दिल्ली है, तो यहाँ कितने देर में पहुंची है, ठीक। यहां से यहां तक की दूरी मान लीजिए 1000 किलोमीटर है, तो आपको बस ये देखना है यहां से चल के यहां पे कितने देर में ये पहुंची है, ठीक है, कितने देर में पहुंची है। अगर 10 घंटे में पहुंची है तो इसका जो स्पीड हो जाएगा एवरेज स्पीड, एवरेज स्पीड क्या हो जाएगा, बस आपको दूरी बट्टे में समय कितना, आप कहेंगे एवरेज स्पीड इसका हो गया 100 किलोमीटर प्रति घंटे का। बस इतना देखना है, बीच में कहां रुका, कहां इसका स्पीड बढ़ा, कहां स्पीड घटा, एवरेज स्पीड में इससे हमको कोई मतलब नहीं होता है। ले दे के औसत क्या है, कितना समय लगा, बस हम लोग ये देखते हैं। तो आपको मैं साफ साफ बता दूं और थोड़ा सा सिंपल लैंग्वेज में बता दूं, यहाँ पे हो सकता है आपको लगे कि क्या चल रहा है, क्या कंफ्यूजन है, कुछ नहीं, बस आपको क्या देखना है, अगर एवरेज चाल कभी भी निकालना होगा तो आपको बस दो चीज पे ध्यान रखना है। एक तो उसका टोटल डिस्टेंस क्या है, यानी कितनी दूरी चली गई, क्या हो जाएगा, टोटल डिस्टेंस कितना है, कितना दूरी चला गया और कितना समय लगा, बस इस दो चीज पे ध्यान देना है, कितना दूरी चला गया और कितना समय उसको लगा है, बस ये दो चीज देखनी है। एवरेज स्पीड बराबर कितनी दूरी चली गई और कितना समय लगा, बस इन दो चीजों पे आपको ध्यान रखना है, ठीक है।
अब इसमें दो तीन फॉर्मूले भी आ जाएंगे तो हम लोग फॉर्मूले को भी देख लेंगे, क्या फॉर्मूला आ रहा है, कैसे आ रहा है, क्यों आ रहा है, इस चीज को हम लोग देख लेंगे। ठीक, दो फॉर्मूले भी आते हैं, इस चीज को हम लोग गौर करते हुए आगे बढ़ेंगे। तो अगर मैं आपको सवाल पे ले चलता हूं तो देखिए, अगर मैं आपको एक छोटा सा सवाल दिखाऊं तो इस सवाल में आपको दिख रहा होगा कि क्या कहा गया है, एक साइकिल सवार 20 किलोमीटर प्रति घंटा की गति से कुछ दूरी तय करता है, ठीक, 60 किलोमीटर प्रति घंटा की दर से वापस आता है तो उसकी औसत गति आपको ज्ञात करनी है। अब देखिए ये किस चीज का केस है, यहां पे क्या है, एक साइकिल सवार है, ठीक है, यहां पे है और मान लीजिए यहां से यहां गया, तो जब ये यहां से यहां के लिए चला है तब इसकी स्पीड थी 20 किलोमीटर प्रति घंटा की, ठीक, और जब ये यहां से यहां वापस आया है उस केस में इसकी स्पीड थी 60 किलोमीटर प्रति घंटा की, ठीक है। अब यहां से यहां गया, यहां से यहां किस स्पीड से गया, किस स्पीड से आया, इसको मतलब नहीं है, आपको बस देखना है औसत चाल क्या है, यानी उसका एवरेज स्पीड क्या है। तो एवरेज स्पीड के लिए आपको क्या चाहिए, एवरेज स्पीड के लिए चाहिए सबसे पहले तो आपको दूरी चाहिए कि कितनी दूरी टोटल चली गई, उसके बाद कितना समय इसको लगा ये देखना होगा। तो इस क्वेश्चन में हम लोग क्या करते हैं, देखिएगा, जब आपकी दूरी बराबर हो, यानी कि जब यहां से यहां गया है तभी भी इसने इस डी डिस्टेंस को ट्रेवल किया है, और जब ये यहां से यहां वापस आया है उस केस में भी इसने डी डिस्टेंस को ट्रेवल किया है। तो अगर आपसे मैं कहूं औसत चाल निकालिए तो आप कहेंगे अच्छा औसत चाल का अभी तक सिर्फ और सिर्फ आप एक फॉर्मूला जानते हैं, और वो क्या है, कुल दूरी। कुल दूरी क्या है, आप कहेंगे डी यहां से यहां तक आया तो डी डिस्टेंस, और यहां से यहां तक वापस गया तो ये भी डी डिस्टेंस, यानी कि कुल दूरी होगी डी प्लस की डी। ठीक, आपसे मैं कहूं समय की बात, आपसे मैं पूछूं कितना समय लगा, तो अब ये आपको मैंने कहा है ना कि जो बेसिक्स है वो थोड़ा सा यहाँ पे यूज होगा, उसके बाद हम लोग इस चीज का यूज नहीं करेंगे। यहाँ पे हम इस चीज को बता रहे हैं लेकिन इसका यूज हम लोग आगे करेंगे नहीं, बस सीखिएगा। देखिए आपसे मैं पूछूं समय कितना लगेगा, तो आपको पता है समय बराबर दूरी, दूरी कितनी है तो आप कहेंगे यहां से यहां तक की दूरी डी है, दूरी और बट्टे में हो जाएगा चाल, तो चाल कितने का है, चाल आपका 20 का है। ठीक, ये तो यहां से यहां गया तब का समय है। अच्छा वापस आया तो वापस आने में भी तो कुछ समय लगा होगा, आप कहेंगे बिल्कुल लगा है। जब वापस आया है तो यहां से यहां तक चला है तो कितनी दूरी चला है, तो ये डी डिस्टेंस चला है, और किस स्पीड से चला है तो आप कहेंगे जब यहां से यहां आया है ना तो ये 60 की स्पीड से चला है। तो ये आपका दोनों केस का समय हो गया। मैं पूछूंगा ऊपर क्या हो गया, ऊपर आपकी कुल दूरी और नीचे होता है कुल समय। तो जाने में समय कितना लगा, तो आप कहेंगे जाने में डी बट्टे का 20 समय लगा। आने में कितना समय लगा, आप कहेंगे आने में डी बट्टे का 60 समय लगा। तो ये हो गया कुल दूरी बट्टे में कुल समय। तो कैसे निकल जाएगा, ऊपर आपका 2d हो जाएगा नीचे सॉल्व करेंगे 60 और 20 का एलसीएम 60 हो जाएगा, 20 से तीन बार में जाएगा तो ये 3d हो जाएगा और ये आपका d हो जाएगा। ठीक, इस 60 को ऊपर करके गुणा करेंगे तो कितना हो जाएगा 2d गुणे का 60 बट्टे में क्या हो जाएगा, बट्टे में आपका 4d हो जाएगा। D से आपका d कटेगा और 4 से आपका ये 60 कटता है 15 बार में, क्या हो जाएगा 15 गुणे का 2, यानी कि आपकी जो औसत चाल हो जाएगी ये 30 किलोमीटर प्रति घंटे की होगी। क्या होगी आपकी औसत चाल होगी, ये आपकी 30 किलोमीटर प्रति घंटे की हो जाएगी। तो अब आप लोग सोच रहे होंगे क्या इतना बड़ा मेथड हम लोग यूज करने वाले हैं, क्या इतने बड़े फॉर्मूले से हम लोग करेंगे? नहीं, इतना बड़ा फॉर्मूला आपको यूज एकदम नहीं करना है। आप कैसे करेंगे, अब बस आपको ये चीज सीखना है कि आप क्या करेंगे। देखिए इसको ध्यान में रखिएगा क्योंकि ये आगे चल के ना कुछ क्वेश्चंस आपके एग्जाम में पूछे गए हैं जहां पे ये बेसिक आपको यूज करना पड़ जाएगा। ठीक है, तो इसको आपको ध्यान में रखना है, इसको आप लोग इग्नोर नहीं कर पाएंगे। तो अब आपको ये सवाल करना कैसे है, देखिएगा, अगर दूरी समान है, लिख लीजिएगा, जब दूरी समान होगा ना, जब आपका दूरी जो है ये अगर आपका समान है, जब दूरी आपका समान है तो इस केस में आपको लिखना है टू एक्स वाई बट्टे में एक्स प्लस के वाई का यूज करना है। अब x और y क्या है, तो x आपका पहला चाल और y आपका दूसरा चाल होगा। तो यहां पे हम लोग कैसे यूज करेंगे, आपको कहा गया है आपको कौन सा फॉर्मूला यूज करना है। आपको सीधा अगर फॉर्मूले की बात करेंगे तो इसको एवरेज स्पीड निकालने के लिए आपको फॉर्मूला जो यूज करना होगा ये कौन सा हो जाएगा, ये आपका हो जाएगा टू एक्स यानी कि पहली चाल तो गया है 20 की रफ्तार से, x का मान आपका 20 हो जाएगा। आपको फॉर्मूला यूज करना है टू एक्स वाई अपॉन में x प्लस का y का। गया है 20 की रफ्तार से तो आप कहेंगे दो गुणे का 20, आया है 60 की रफ्तार से आप कहेंगे गुणे का 60, बट्टे में आप क्या करेंगे, बट्टे में आप करेंगे 20 प्लस का 60, यानी कि क्या हो जाएगा, आप इसको सॉल्व करेंगे दो गुणे 20 गुणे का 60 है और बट्टे में आपका 60 प्लस का 20 यानी कि 80 है, 20 चौके 80 और 4 से काटेंगे 15 बार में कट जाएगा, तो 15 दूने का क्या हो जाएगा आपका 30 किलोमीटर प्रति घंटा आपका आंसर हो जाएगा। ठीक है, डायरेक्ट 30 किलोमीटर प्रति घंटा आंसर हो जाएगा। ठीक है, इस चीज को आप देख लीजिए, समझ लीजिए, इसका यूज आपका आगे आएगा। एक आध जगह ऐसे हैं जहां पे इसको आपको यूज करने पड़ेंगे, लेकिन अभी यूज नहीं करना है, अभी इसको कहीं यूज मत करिएगा जब तक कहा ना जाए। ठीक, तो आपको क्या यूज करना है, आपको सबसे पहले दो, अगर स्पीड सिर्फ दो है यानी कि सिर्फ गया आया या फिर दो बराबर दूरी को चली जाए, तो उस केस में आपका फॉर्मूला इसको यूज करना है। अच्छा, इसको करने का एक और मेथड है और तीनों का तीनों मेथड आपको सीखना होगा, क्योंकि तीनों के तीनों मेथड का अपना अपना इंपॉर्टेंस है। ठीक है, यहाँ पे आपको तीनों मेथड सीखना होगा। एक जो मैं मेथड बताऊंगा ना, ये आपका हर जगह यूज होगा। जैसे क्या होगा ना, अगर दो से तीन स्पीड हो जाएगा, तीन दूरियां हो जाएंगी, वहां पे ये मेथड आपका फेल कर जाएगा। लेकिन एक मेथड जो है हर जगह यूज होगा, अब आप लोग उसको सीखेंगे। ठीक है, ये इंपॉर्टेंट है, कभी कभी डायरेक्ट फॉर्मूला भी पूछा जाता है। तीसरा मेथड होगा ना, हम लोग देखिए कैसे करेंगे तीसरे मेथड में। तीसरे मेथड में क्या होगा, आपको सबसे पहले क्या करना होगा, देखिए अगले पेज पे करा दे क्या इसको, देखिए नेक्स्ट पेज पे कराते हैं इसको, यहां पे करते हैं। यहां से यहां तक की दूरी है, ठीक, इसको गया गया है किस रफ्तार से, तो इसको गया जाया गया है बीस से और वापस आया गया है साठ से। ठीक है, ये आपको रफ्तार दिया गया है। देखिए आपको क्या करना है, आपको ये दूरी बीच वाली नहीं पता है, आपको ये बीच वाली दूरी नहीं पता है कितना है। ठीक है, आपको अपने मन से कोई भी दूरी मान लेना है। तो अपने मन से कोई ऐसी दूरी मानिएगा जो बीस से भी कटता हो और साठ से भी कटता हो। तो आप क्या कहेंगे, अच्छा कोई ऐसी दूरी जो बीस से भी कटे और साठ से भी कटे, यानी कि बीस और साठ का एलसीएम। तो बीस और साठ का आपका एलसीएम कितना हो जाएगा, आप कहेंगे ये तो साठ हो जाएगा। मैं कहूंगा मान लीजिए यहां से यहां तक की दूरी क्या है, तो आप कहेंगे यहां से यहां तक की दूरी मेरी साठ किलोमीटर की है। क्वेश्चन में दिया नहीं है, कोई दिक्कत नहीं है, हम अपने हिसाब से इसको मान लेंगे। अच्छा, अगर इस साठ किलोमीटर की दूरी को, अगर इस साठ किलोमीटर की दूरी को बीस की रफ्तार से चला जाए तो कितना समय लगेगा, कहेंगे अगर साठ किलोमीटर की दूरी को बीस की रफ्तार से चला जाए तो तीन घंटे का समय लगेगा। अगर इस साठ किलोमीटर की दूरी को साठ की रफ्तार से चला जाए तो आप कहेंगे यहां पे एक घंटे का समय लगेगा। ठीक, अब आप याद करिए औसत चाल का फॉर्मूला। औसत चाल का फॉर्मूला होता है, ऊपर में होती है कुल दूरी यानी टोटल डिस्टेंस, और नीचे में होता है कुल समय। ऊपर होता है टोटल डिस्टेंस और नीचे में होता है कुल समय यानी कि टोटल टाइम। ठीक है, अभी आपको लग रहा होगा कि बहुत टाइम लगा, नहीं, अभी देखिएगा अब इसके बाद क्वेश्चन आपके उड़ने लगेंगे। ठीक, तो कुल दूरी क्या हो गई, तो आपने देखा यहां से यहां तक की दूरी साठ थी, तो आप यहां से यहां तक आए तो साठ किलोमीटर, और जब आप यहां से वापस गए तो ये भी साठ किलोमीटर। तो कुल दूरी क्या होगी, जो भी एलसीएम आएगा, जो भी एलसीएम आएगा उसको दो से गुणा करिएगा, दो गुणे का साठ कर दीजिएगा। ठीक, बट्टे में क्या करिएगा, ये जो आपका समय आ रहा है कुल समय यानी कि तीन प्लस का एक, नीचे आप लिखिएगा तीन प्लस का एक। ठीक, तो ये कितना हो जाएगा, दो गुणे का साठ और बट्टे में तीन प्लस का एक यानी कि चार हो जाएगा। चार से काटेंगे पंद्रह बार में, पंद्रह दूने का ये हो जाएगा आपका तीस किलोमीटर प्रति घंटे का। औसत चाल क्या हो जाएगा, औसत चाल आपका तीस किलोमीटर प्रति घंटे का हो जाएगा। अगर आप मेरे से पूछेंगे तो मैं इस मेथड को हर जगह यूज करना पसंद करूंगा। क्यों? क्योंकि ये दो में भी यूज होगा, तीन में भी यूज होगा, चार में भी यूज होगा। ठीक है, और फॉर्मूला आपका दो से आगे नहीं जाएगा। और बेसिक में तो बहुत टाइम टेकिंग है, तो बेसिक तो यूज ही नहीं करना है। तो अगर इसी हिसाब से मैं कहूं इस सवाल को आप सभी लोग करेंगे तो इस सवाल को आप कैसे करेंगे, एक बार करके देखिए। एक व्यक्ति है 10 किलोमीटर प्रति घंटे की गति से कल्याण से मुंबई जाता है और 15 किलोमीटर प्रति घंटा की गति से कल्याण वापस आ जाता है, तो आपको बताना है पूरा यात्रा के दौरान उसकी औसत गति क्या थी। अब देखिए, एक जगह से कहीं गया गया और वहां से आप वापस आ गए, यानी कि दूरी बराबर, दोनों दूरी आपकी बराबर है, जाना आना नहीं है, अगर बस दूरी बराबर है ये देख लीजिए। आप कहेंगे सर यहाँ पे डिस्टेंस सेम है, आप क्या क्या कहेंगे, आप यहाँ पे कहेंगे डिस्टेंस सेम है। अगर ऐसा है, अगर दूरी आपकी बराबर है तो आप औसत चाल बराबर क्या करेंगे, आप औसत चाल बराबर क्या हो जाएगा, टू एक्स वाई बट्टे में एक्स प्लस का वाई हो जाएगा। यानी कि कहने का मतलब है आप कहेंगे दो गुणे का पहला स्पीड क्या है, तो पहला स्पीड है दस का, दूसरा स्पीड क्या है ये आपका पंद्रह का है, नीचे क्या हो जाएगा, नीचे आपका दस प्लस का पंद्रह हो जाएगा। ठीक, कितना हो जाएगा, इसको आप ऐसे ही छोड़ दीजिए, कोई दिक्कत नहीं है, दो गुणे का दस गुणे का पंद्रह और नीचे आप लिखेंगे पंद्रह प्लस का दस यानी कि पच्चीस हो जाएगा। पांच पंजे पच्चीस, पांच दिया पंद्रह और ये पांच दूने का दस कितना हो जाएगा, दो दूना चार तिया बारह, यानी कि औसत चाल आपकी हो जाएगी बारह किलोमीटर प्रति घंटा की। कितनी हो जाएगी, औसत चाल आपकी हो जाएगी बारह किलोमीटर प्रति घंटा की। डायरेक्ट फॉर्मूले से आ जाएगा, अगर दो का केस है डायरेक्ट फॉर्मूले से आंसर आ जाएगा। अच्छा, एलसीएम मेथड से भी कर सकते हैं, बिल्कुल कर सकते हैं। एलसीएम मेथड से कैसे करेंगे, देखिए एक चाल आपकी दस की, दूसरी चाल आपकी पंद्रह की, ठीक, इन दोनों का एलसीएम, इन दोनों का एलसीएम हो जाएगा तीस, तीस से दस को भाग देंगे तीन होगा, तीस से पंद्रह को भाग देंगे दो होगा। आपको क्या करना है, ऊपर लिखना है दो चाल है ना, तो दो गुणे का तीस लिखिएगा, दो चाल है दो गुणे का तीस, इन दोनों को जोड़ दीजिएगा यानी कि तीन प्लस का दो कर लीजिएगा, तो तीन प्लस का दो यानी कि नीचे आपका पांच हो जाएगा। पांच से ये छह बार में कटेगा, छह दूने का बारह किलोमीटर प्रति घंटा आपका औसत चाल आ जाएगा। तो दोनों ही मेथड आपके बेस्ट हैं, जिससे जाएंगे उससे आंसर आएगा, ठीक है, जिससे जाएंगे उससे आंसर आएगा। देखिए पहला क्वेश्चन हमने किया उस पर बहुत टाइम लगा क्योंकि उसको बेसिक भी सीखना था, शॉर्टकट भी बताना था, तो उसमें आपको थोड़ा सा टाइम लगा है, ठीक है। अब इसके बाद में दो हो तीन हो आपको एकदम समय नहीं लगेगा। अगर इसके बाद मैं तीन वाला भी दूंगा ना तो तीन वाले में भी आपको एकदम समय नहीं लगने वाला है, ठीक है, तीन वाले में भी आपको एकदम समय नहीं लगेगा। कोई क्वेश्चन यहाँ पे तीन वाला है क्या, एक मिनट देख लूं मैं, तीन वाला क्वेश्चन है अपने पास, तीन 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 का सवाल कहाँ गया भाई, तीन का सवाल ये रहा, अच्छा यहीं पे है, ठीक है, तीन वाले क्वेश्चन अपने पास हैं। अब देखिए, अब यहाँ पे तीन तीन दूरी है, अब तीन तीन दूरी को अगर आप बेसिक से करने जाएंगे बहुत टाइम टेकिंग हो जाएगा, ठीक है, बेसिक से करने जाएंगे बहुत टाइम टेकिंग हो जाएगा। आप डी बट्टे का पहले तो ऊपर आप ऐसे करेंगे जैसे कहा गया ना, एक कार तीन किलोमीटर की तीन क्रमिक दूरी दस, बीस और साठ की गति से तय करती है। कहने का मतलब है जैसे देखिए यहां से यहां ये मान लीजिए तीन किलोमीटर है, ठीक है, ये तीन किलोमीटर है। फिर से यहां से यहां ये भी आपका तीन किलोमीटर है। आगे भी बढ़ेंगे तो यहां से यहां ये भी आपका तीन किलोमीटर है, ठीक है। ये तीन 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 किलोमीटर की दूरी है। इसको किस रफ्तार से चला जा रहा है, तो इसको तो चला जा रहा है दस किलोमीटर प्रति घंटा से, ठीक। इसको चला जा रहा है बीस किलोमीटर प्रति घंटा से, और इसको चला जा रहा है आपका साठ किलोमीटर प्रति घंटा से। अगर आप इसको बेसिक से जाएंगे तो बेसिक आपको पता है, बेसिक में क्या होता है, ऊपर आपको कुल दूरी लिखनी होती है। तो ऊपर देखेंगे तीन किलोमीटर, तीन किलोमीटर, तीन किलोमीटर, ऊपर आपकी कुल दूरी हो जाएगी नौ किलोमीटर की, और नीचे आपको कुल समय लिखना होता है। अगर तीन किलोमीटर की को दस से करेंगे तो तीन बट्टे में दस हो जाएगा। अगर आप तीन को बीस से करेंगे तो तीन बट्टे में बीस हो जाएगा। अगर इस तीन किलोमीटर की दूरी को साठ से जाएंगे तो तीन बट्टे का साठ हो जाएगा। अब इसको सॉल्व करते रहेंगे, यहां पे आप फंस जाएंगे, ठीक है। और दो वाला फॉर्मूला आपका तीन पे काम करेगा नहीं, तो क्या तीन का कोई फॉर्मूला होता है? तीन का एक फॉर्मूला होता है, जब तीन समान दूरी दी हो ना, एक चीज गौर करिएगा, तीनों दूरी समान है, ठीक है, तीनों दूरी समान है, इनको हटा भी देंगे कोई फर्क नहीं पड़ेगा। जब तीन दूरी समान हो उस केस में जो फॉर्मूला यूज होगा ना एवरेज स्पीड का, वो एक फॉर्मूला होता तो है लेकिन इसको यूज मत करिएगा। ये फॉर्मूला होता है थ्री एक्स वाई जेड, तीन दूरी है तो एक्स वाई जेड, नीचे हो जाएगा एक्स वाई प्लस का वाई जेड प्लस का जेड एक्स, ऐसे आपका होता है। इसको लेकिन इस्तेमाल नहीं करना होता है, बस देखने के लिए होता है। तो यहाँ पे क्या इस्तेमाल करेंगे, आपको मैंने एक कहा था अगर एलसीएम मेथड आप सीखते हैं, एलसीएम मेथड प्रैक्टिस करेंगे तो हर जगह बहुत ही अच्छे से आप एलसीएम मेथड को लगा पाएंगे। तो उसको अब यहाँ पे कैसे यूज करेंगे, बस इस चीज को देखिएगा। बस क्या ध्यान रखना है, आपकी दूरी समान होनी चाहिए। जब भी एलसीएम मेथड लगाएंगे तो दूरी समान होनी चाहिए। यहाँ पे क्वेश्चन में दिया गया है एक कार तीन किलोमीटर की तीन क्रमिक दूरी, यानी जो तीन दूरी है ये तीन तीन किलोमीटर की है, यानी हमारा पहला कंडीशन सेटिस्फाई कर गया। कौन सा था कि तीनों केस में या फिर दोनों केस में या फिर चारों केस में दूरी समान हो, ठीक, यहाँ पे दूरी समान है, ठीक। अब आप स्पीड को लिखिए, एक है दस का, एक है बीस का, एक है साठ का, ये है। आप सबसे पहले दस, बीस और साठ का एलसीएम लेंगे। दस, बीस और साठ का एलसीएम आ जाएगा साठ। इस साठ से दस को भाग, इस दस से साठ को भाग देंगे तो यहां पे हो जाएगा छह। इस साठ को बीस से भाग देंगे तो यहां पे हो जाएगा तीन। इस साठ को साठ से भाग देंगे यहां पे हो जाएगा एक, ठीक। क्या होगा, अब आपको क्या करना है, तीन दूरी आपके पास है, आप लिखेंगे तीन गुणे का साठ, ठीक है, तीन गुणे का साठ, और नीचे क्या करेंगे, इन तीनों समय को जोड़ देंगे। ये ऐसा होता है ना कि मान लेते हैं साठ किलोमीटर डिस्टेंस है, भले तीन किलोमीटर डिस्टेंस दिया है, उसको इग्नोर करके हम कहेंगे कि साठ किलोमीटर डिस्टेंस है। अगर साठ किलोमीटर डिस्टेंस को छह से चला जाए तो दस घंटे का, सॉरी 60 किलोमीटर डिस्टेंस को 10 से चला जाए तो 6 घंटा, इसको 20 से चलेंगे तो 3 घंटा और 60 से चलेंगे तो 1 घंटा। तो कुल दूरी क्या हो जाएगी, एक इसको 3 को हटाएंगे, 60 60 60, यानी कि 3 गुणे का 60, और समय की बात करेंगे तो 6 प्लस 3 प्लस 1, यानी कि 3 गुणे का 60 और बट्टे में आपका हो जाएगा 10। इससे इसको काटेंगे आपका औसत चाल हो जाएगा 18 किलोमीटर प्रति घंटे का। ठीक है, तो ये आपका मेथड हर जगह काम करेगा। ठीक है, ये मेथड आपका हर जगह काम करेगा, इसी का इस्तेमाल आप लोग करेंगे। ठीक है, इसी का इस्तेमाल आप लोग करेंगे। ध्यान रखिएगा, 3 दूरी होगी तो यहाँ पे ऊपर 3 गुणे का 60 करना होगा, 2 दूरी होगी 2 गुणे का जो भी आएगा वो करना होगा, अगर 4 दूरी होगी तो 4 गुणे का करना होगा। अब इसी आधार पे अगर एक सवाल और लगाएंगे ना तो आपका हो सकता है थोड़ा सा दिमाग खुल जाए। ठीक, देखिए कहा गया है ए से बी तक 15 किलोमीटर प्रति घंटा की चाल से, बी से सी तक 20 किलोमीटर प्रति घंटा की चाल से, सी से डी तक 30 किलोमीटर प्रति घंटा की चाल से यात्रा की। ठीक है, चाल, चाल से यात्रा की। ठीक है, कहा गया है यदि ए बी बराबर बी सी बराबर सी डी है। अब ए बी बराबर बी सी बराबर सी डी कहने का क्या मतलब है, आप देखिए, मान लीजिए यहां से यहां आपको जाना है। ठीक है, ये रहा आपका ए, ये रहा आपका बी। ठीक, ये बी तो ये सी, ये सी तो ये डी। अब कहा गया ए बी, बी सी और सी डी तीनों आपस में बराबर है, यानी कि यहां पे एक कंडीशन आपको मिल गया और वो कंडीशन क्या है, आपके डिस्टेंस जो है ये तीनों केस में सेम है। आप क्या कहेंगे, आपका डिस्टेंस सेम है। डिस्टेंस अगर सेम हो गया, डिस्टेंस अगर सेम हो गया तो डिस्टेंस के सेम होते ही आप क्या करेंगे, आप सीधा यहां पे एलसीएम मेथड का इस्तेमाल कर लेंगे। ठीक, एलसीएम मेथड के लिए क्या चाहिए, आप स्पीड देख लीजिए, एक स्पीड आपकी 15 की, एक स्पीड आपकी 20 की और एक स्पीड आपकी 30 की। इसका आपको ले लेना है एलसीएम, इसका एलसीएम ले लेंगे, इसका एलसीएम हो जाएगा 60। देखिए अब 60 को 15 से भाग देंगे, 15 चौके 60, 60 को 20 से करेंगे 20 तिया 60 और 60 को 30 से भाग देंगे तीन, आ, हाँ 30 दूने का 60। ऊपर क्या होगा, ऊपर 3 स्पीड है ना, तो आप 3 गुणे का 60 लिखेंगे और नीचे क्या करेंगे, इसको जोड़ देंगे, तो 4 प्लस का 3 प्लस का 2 आपको करना होगा, तो 4 3 7 और 7 2 9, यानी कि 3 गुणे का 60 बट्टे का 9 हो जाएगा। ठीक, 3 से काटेंगे 3 तिया 9, ठीक है, 4 3 7, 7 2 9 और 3 से काटेंगे 20, यानी कि आपकी जो औसत गति आ जाएगी ये आ जाएगी 20 किलोमीटर प्रति घंटे की। औसत चाल कितनी हो जाएगी, तो आप कहेंगे जो आपकी औसत चाल है ये आपका 20 किलोमीटर प्रति घंटे का है। ये मेथड आपका सबसे सिंपल है और सबसे बेस्ट और सबसे इफेक्टिव मेथड है। 2 के लिए लगा लीजिए, 3 के लिए लगा लीजिए, 4 के लिए लगा लीजिए, कहीं भी ये आपका लग जाएगा। अब यहाँ पे देखेंगे एक 4 का भी सवाल आपके एग्जाम में पूछा गया है, इसको आप चाहें तो खुद से कर सकते हैं, इसको चाहेंगे ना तो ये आपको खुद से कर सकते हैं, इसको बिना सॉल्यूशन देखे भी आप लोग कर सकते हैं। कहा गया है एक बस है तीन किलोमीटर लंबे चार खंड, ऐसे ऐसे तीन किलोमीटर के चार खंड है, जैसे एक खंड ये हो गया, एक खंड ये हो गया, एक खंड ये हो गया और एक खंड ये हो गया, ठीक है। इसको चलती है ये बस 10, 20, 30 और 60 किलोमीटर प्रति घंटा की गति से पार करती है। आपसे पूछा गया है उस बस की उस दूरी के लिए औसत गति कितनी थी, आपसे औसत गति पूछी गई है। अब चार स्पीड है ना, तो आपको कह रहे हैं सबसे पहले देखिए क्या डिस्टेंस चारों के चारों केस में बराबर है, तो आपको दिखेगा कहा गया है तीन किलोमीटर लंबे चार खंड, यानी ये भी तीन किलोमीटर का, ये भी तीन का, ये भी तीन का, ये भी तीन का। सबसे पहला कंडीशन इसमें क्या है, इसमें आपको दिख रहा है डिस्टेंस सेम है। क्या है इसमें आपको दिख रहा है, इसमें आपका डिस्टेंस सेम है। अगर डिस्टेंस सेम है तो आपको एलसीएम मेथड से जाना है, और आपका एलसीएम मेथड क्या कहता है, एक स्पीड 10 की, एक है 20 की, एक है 30 की, एक है 60 की। सबसे पहले इन चारों का आपको एलसीएम निकालना होगा। चारों का एलसीएम कितना आ जाएगा, तो चारों का एलसीएम आपका 60 आ जाएगा। इसको 10 से भाग देंगे, 6, 3, 2 और 1 आपका आएगा। अब यहां पे यदि चार दूरी है, अगर आपको चार दूरी दिया गया है तो आप ऊपर करेंगे चार गुणे का 60, चार, चार दूरी है तो चार और गुणे में एलसीएम, और नीचे ये जो भी नंबर आए हैं इनको जोड़ देंगे, यानी कि 6 प्लस का 3 प्लस का 2 प्लस का 1 कितना हो जाएगा, 6 3 9, 9 2 11 1 12, यानी कि चार गुणे का 60 और बट्टे में आपका हो जाएगा 12। कितना हो जाएगा, 12 पंजे 60, यानी कि 5 चौके 20 किलोमीटर प्रति घंटा आपका स्पीड आ जाएगा। क्या हो जाएगा आपका स्पीड जो है ये 20 किलोमीटर प्रति घंटा आ जाएगा, यानी कि ऑप्शन सी आपका यहाँ पे सही जवाब हो जाएगा। ठीक है, ऑप्शन सी सही जवाब हो जाएगा 20 किलोमीटर प्रति घंटे का। तो ये कुछ आपके एवरेज स्पीड से सवाल थे। अब ये वो सवाल थे जहां पे आपकी हर केस में दूरी बराबर थी, तो हर केस में दूरी बराबर थी तो उसके लिए हमारे पास सबसे बेस्ट मेथड जो निकल के आया, जो हमने शुरू से अंत तक देखा, तो इसमें जो सबसे बेस्ट मेथड हमारे सामने खुल के सामने आया है वो है कि एलसीएम मेथड का इस्तेमाल किया जाए। एलसीएम मेथड का क्यों इस्तेमाल किया जाए, क्योंकि ये दो पे भी लग रहा है, ये तीन पे भी लग रहा है, चार पे भी लग रहा है। जो फॉर्मूला है वो आपका बस एक जगह दो पे लग रहा है, तो उसको इस्तेमाल करने से बचा जाए तो ज्यादा बेहतर रहेगा। इसका प्रैक्टिस करेंगे तो इसमें आप बहुत ही अच्छे होते जाएंगे। ठीक है, अच्छा अब आगे चलते हैं। तो आगे आपको मैं एक क्वेश्चन कराऊंगा। आगे यहाँ पे हम लोग एक क्वेश्चन करेंगे और ये रहा आपका सवाल। देखिए इस सवाल में आपको क्या कहा गया है, इस सवाल को अब ध्यान से देखिएगा। एक बस अपनी यात्रा का, इसको मैं सबसे पहले करूंगा कि ये सबसे पहले आप खुद से अटेम्प्ट करेंगे। जो भी बच्चे देख रहे होंगे क्लास को, सबसे पहले आप इसको खुद से अटेम्प्ट करेंगे। खुद से अटेम्प्ट करके देखिए कितना आंसर आ रहा है। क्या आप उस मेथड को अप्रोच कर पा रहे हैं जो इसमें लगाना है? क्या आपका इतना सेंस डेवलप हुआ है कि आप उस मेथड को लगा पाएंगे? पहले खुद से करेंगे ना, बहुत मजा आने वाला है। आसान सा क्वेश्चन है, बस आप बेसिक मेथड पे ध्यान देंगे तब।
क्वेश्चन में कहा गया है एक बस अपनी यात्रा का पहला 200 किलोमीटर जो होगा ना, ये चार घंटे में तय करती है, ठीक, एवं आगामी जो 600 किलोमीटर होगा इसको छह घंटे में तय करती है। अब संपूर्ण यात्रा के लिए, अच्छा बस है भाई, बस की औसत चाल क्या है आपको बताना है। अब यहां पे देखिए क्या है, यहां पे मैं कहूंगा सबसे पहले देखिएगा क्या आपका जो डिस्टेंस सेम वाला कंडीशन है उसको ये फॉलो कर रहा है क्या, तो आप कहेंगे सर डिस्टेंस सेम वाला कंडीशन यहाँ पे फॉलो नहीं है, यहाँ पे डिस्टेंस सेम नहीं है। डिस्टेंस सेम है क्या, तो आप कहेंगे डिस्टेंस सेम नहीं है, ठीक है, डिस्टेंस सेम वाले कंडीशन को फॉलो नहीं किया जा रहा है। तो अब यहां पे क्या करेंगे, तो यही के लिए मैंने सबसे शुरू में ही आपको औसत चाल का बेसिक्स बता दिया था। औसत चाल का बेसिक क्या होता है, सबसे पहले औसत चाल के लिए एक चीज को ध्यान रखिएगा, औसत चाल यानी कि एवरेज स्पीड जो होगा ये आपका बराबर होगा कुल कितनी दूरी तय की गई, तो आप कहेंगे सबसे पहले देखिए टोटल डिस्टेंस क्या है और कुल कितना समय आपको लगा है। नीचे क्या होगा, नीचे आपको टोटल टाइम यहां पे लिखना होगा, ठीक, कुल दूरी बट्टे में कुल समय की जानकारी आपको होनी चाहिए। तो क्या आपको क्वेश्चन में कुल दूरी दिया गया है, देखिए इसको ना घुमा फिरा के दिया जा सकता है। ये हो सकता है कि आपको कहीं स्पीड दे दे, कहीं टाइम दे दे, कहीं स्पीड दे, आ, कहीं डिस्टेंस दे के, कुछ भी चीज दिया जा सकता है, लेकिन आप अपने हिसाब से थोड़ा सा अपना कॉमन सेंस लगाते हुए चीजों को निकालेंगे। अब देखिए क्या कहा गया है, एक बस है अपनी यात्रा का पहला 200 किलोमीटर, यानी यात्रा दो पार्ट में कर रहा है, एक पार्ट में ये तो 200 किलोमीटर चल रहा है और दूसरे पार्ट में ये 600 किलोमीटर चल रहा है, यानी कुल दूरी क्या हो जाएगी, एक पार्ट में 200 किलोमीटर चला और दूसरे पार्ट में 600 किलोमीटर चला, तो कुल दूरी हो गई 200 प्लस का 600, ठीक। अच्छा, अब कुल समय की बात करेंगे तो आप कहेंगे यहां पे इसको चार घंटा लगा है और यहां पे इसको छह घंटा लगा है, यानी कि कितना हो जाएगा, आप कहेंगे टोटल जो समय हो जाएगा एक जगह चार घंटा और एक जगह छह घंटा, यानी कि टोटल समय हो गया। कुल दूरी आपकी हो गई है 800 किलोमीटर की, कुल समय हो गया दस घंटे का। स्पीड के लिए आप डिवाइड करेंगे तो स्पीड आपका हो जाएगा 80 किलोमीटर प्रति घंटे का, ठीक है। औसत चाल क्या होगा, औसत चाल आपका होगा 80 किलोमीटर प्रति घंटे का, यानी कि ऑप्शन डी आपका सही जवाब यहाँ पे होगा। क्या होगा, ऑप्शन डी 80 किलोमीटर प्रति घंटा यहाँ पे सही जवाब होगा। तो ध्यान रखिएगा, अगर आपका डिस्टेंस सेम नहीं है, डिस्टेंस सेम नहीं है, उस केस में आपको बेसिक्स को फॉलो करना होगा। उस केस में आप बेसिक मेथड को फॉलो कर करके आंसर आपको लाना होगा, ठीक है। देखते हैं इस पे कोई और भी सवाल है क्या, तो बिल्कुल इस पे एक और सवाल है हमारे पास और इस पे मैं कोशिश करूंगा नेक्स्ट क्लास जब हम लोग करेंगे ना, नेक्स्ट क्लास में एक दो सवाल और लेके आऊंगा इस पे। इस क्वेश्चन में कहा गया है ए 30 किलोमीटर प्रति घंटा की चाल से 15 किलोमीटर की दूरी तय करता है, ठीक है। वह अन्य 25 किलोमीटर की दूरी, ये दिख रहा है ना 10, यहां पे नहीं दिख रहा है, अब दिख रहा होगा, बिल्कुल। चलो, ए क्या करता है, 30 किलोमीटर प्रति घंटा की चाल से 15 किलोमीटर दूरी तय करता है। अन्य 25 किलोमीटर को वो तय करता है 10 किलोमीटर प्रति घंटा की चाल से। ठीक है, तो संपूर्ण यात्रा के दौरान उसकी औसत चाल, तो क्या आपका दूरी सेम है? आपको सबसे पहले यहाँ पे देखना है कि क्या आपकी दूरी सेम है, दूरी सेम दिख रहा है तो आप कहेंगे नहीं दूरी तो सेम नहीं है। दूरी सेम नहीं है तो क्या करेंगे, मैं कहूँगा बेसिक्स पे जाएँगे। बेसिक्स क्या होता है, आपको बेसिक अगर एवरेज स्पीड निकालना है, बेसिक आपको एवरेज स्पीड निकालना है तो ऊपर में आपकी कुल दूरी होनी चाहिए। कुल दूरी क्या है देखिए, 40-30 किलोमीटर प्रति घंटा की चाल से ये 15 किलोमीटर चला है, यानी कि यहाँ पे ये चला है 15 किलोमीटर। ठीक, अच्छा और क्या किया है, और 25 किलोमीटर की जो दूरी है 10 की चाल से चला है, यानी कि 25 किलोमीटर और चला है। इस जर्नी को उसने दो पार्ट में किया है। क्या किया है, इस पूरे के पूरे जर्नी को ये जो है ए, ये दो पार्ट में कर रहा है। एक पार्ट में 15 किलोमीटर चला और दूसरे पार्ट में ये 25 किलोमीटर चल रहा है। अब आप ये देखिए कि इसको समय कितना लगा, इसका कुल समय क्या हुआ। तो देखिए अब आपको यहाँ पे समय डायरेक्ट नहीं दिया है, समय डायरेक्ट नहीं दिया है, समय निकालना पड़ेगा। अगर मान लीजिए समय की बात करूँ तो देखिए यहाँ पे यही चीज है ना, छोटे छोटे बेसिक्स यूज होने लगे। तो अगर मैं आपको कहूँ 15 किलोमीटर की दूरी चलनी है, स्पीड 30 का है, तो आपका समय क्या हो जाएगा, आप कहेंगे समय एक बट्टे का दो घंटा हो जाएगा। ठीक, इसी तरह मैं कहूं आपको 25 किलोमीटर की दूरी चलनी है और समय आपके पास 10, आ, स्पीड आपका 10 का है, तो आप कहेंगे मेरा स्पीड हो जाएगा, सॉरी मुझे पांच बट्टे का दो घंटे का समय लगेगा। तो आपको यहाँ पे कुल समय लेना है ना, तो एक पार्ट को चलने में उसको एक बट्टे का दो घंटा लग रहा है, एक पार्ट को चलने में उसको पांच बट्टे का दो घंटा लग रहा है। ठीक है, आप ऐसे लिख लीजिए, या फिर एक बट्टे के दो को आप 0.5 लिख सकते हैं, पांच बट्टे को दो को 2.5 लिख सकते हैं। ऐसे भी तीन आएगा, ऐसे भी तीन आएगा, जो चाहिए वो कर सकते हैं। नीचे आपका क्या आ जाएगा, नीचे आपका आ जाएगा तीन। ठीक है, तो 25 प्लस का 15 यानी कि ये हो जाएगा आपका 40, और 40 बट्टे का तीन, कुल दूरी बट्टे में कुल समय 40 बट्टे का तीन किलोमीटर प्रति घंटे का आपका यहाँ पे औसत चाल हो जाएगा। ठीक है, औसत चाल निकालना आया, आप सभी लोग एक बार देखेंगे आपको औसत चाल निकालना आया कि नहीं। ठीक है, देखिए अब मैं क्या करूँगा ना, यहाँ पे आपको देखिए बेसिक में तो सबको मजा आता है, तुरंत आप एलसीएम निकाल निकाल के तुरंत निकाल देंगे, तुरंत एलसीएम निकालेंगे, तुरंत रखेंगे, तुरंत आंसर आ जाता है। ठीक, लेकिन जब चीजें थोड़ी सी बदलती हैं तो वहां पे बच्चे परेशान होने लगते हैं कि ये क्या हो गया, ये कौन सा क्वेश्चन है, ये कहाँ से आ गया। ये थोड़ी सी चीजें आपको परेशान करती हैं। अभी ये आपका औसत चाल के क्वेश्चंस खत्म नहीं हुए हैं। मैं चाहूंगा कि जब नेक्स्ट क्लास में आप आए तो इसको प्रैक्टिस करके आए, इस पूरे को आप प्रैक्टिस करके आए, ताकि मैं अगली क्लास में क्या करूंगा ना, आपकी शुरुआत ही इन्हीं क्वेश्चन से करूंगा। एक बहुत ही अच्छा इसमें क्वेश्चन पूछा जाता है, जैसे मैं आपको यहीं पे दिखा देता हूं।
यहीं पे दिखा देता हूं, या फिर मैं चाह रहा हूं करा भी दिया जाए, इस क्वेश्चन को करा भी दिया जाए इसी क्लास में अच्छा रहेगा। ठीक है, देखिए इस क्वेश्चन में क्या है, आप इस क्वेश्चन को देखेंगे। ठीक है, इस क्वेश्चन को देखेंगे, इस क्वेश्चन में क्या है, मुंबई से यात्रा के दौरान, अब ये आपका कहीं परसेंटेज में दिया होता है, कहीं देता है कि एक तिहाई भाग, कहीं दो तिहाई भाग, ऐसे भी क्वेश्चन में दिया होता है। आपको चीजों को समझ के अपने हिसाब से ढाल के उसको करना होता है। देखिए कैसे हो जाएगा, इस सवाल में दिया गया है, ध्यान से देखेंगे, मुंबई से यात्रा के दौरान एक कार है, 50% की जो दूरी है ये 50 किलोमीटर प्रति घंटा की रफ्तार से, 40% की जो दूरी है इसको 40 किलोमीटर प्रति घंटा की रफ्तार से, और जो शेष 20 किलोमीटर है, शेष 20 किलोमीटर, अच्छा शेष दूरी जो है इसको 20 किलोमीटर प्रति घंटा की गति से तय करती है। अब इसमें आपको बताना है पूरी यात्रा के दौरान उसकी औसत गति क्या है। अब एक चीज आप देखेंगे यहाँ पे सबसे पहले तो आपकी दूरी बराबर नहीं है, एक जगह 50% है तो एक जगह 40% है, एक जगह 10% हो जाएगा। एक तो ये चीज दिखा। दूसरा चीज आपको दिख रहा है कि दूरी दिया ही नहीं है, तो दूरी का क्या करेंगे, अगर ऐसा कंडीशन है दूरी नहीं दिया है, परसेंटेज में है, तो अपने हिसाब से दूरी को मान लीजिएगा। तो परसेंटेज में है तो सबसे आसान होता है, अगर अपने हिसाब से जाएंगे तो दूरी को 100 किलोमीटर मान लेना। माना कि आपकी दूरी 100 किलोमीटर है, कुल दूरी क्या है 100 किलोमीटर। इस दूरी को तीन भाग में चला जा रहा है, एक भाग में 50% यानी कि 100 का 50% आपका 50 किलोमीटर हो जाएगा। एक भाग में क्या किया जा रहा है, एक भाग में आपका 40% यानी कि 100 का 40% आपका 40 किलोमीटर हो जाएगा, और एक भाग में आपका शेष भाग, तो 50 ये हो गया और 40 ये हो गया, बचा कितना, तो आपको दिख रहा है 10 किलोमीटर बचा है, तो एक भाग में आपको 10 किलोमीटर चलना है। ठीक, 50, 40 और 10 इस हिसाब से आपको चलना है। अब इसमें आपको देखिए स्पीड आपको पता है यानी कि समय आपको मिल जाएगा, तो कैसे करेंगे, औसत चाल, औसत चाल यानी कि एवरेज स्पीड बराबर क्या करेंगे, एवरेज स्पीड बराबर आपका हो जाएगा कुल डिस्टेंस। तो कुल दूरी को आप 100 माने हैं तो ऊपर आप 100 लिख लीजिए। ठीक है, अब समय की बात होगी तो अगर 50 की 50 किलोमीटर की दूरी को आप 50 की रफ्तार से तय करेंगे तो इसका समय क्या हो जाएगा, 50 बट्टे का 50। अगर 40% यानी कि 40 किलोमीटर की दूरी को आप 40 की रफ्तार से तय करेंगे कितना हो जाएगा, 40 बट्टे का 40। शेष दूरी है 10 किलोमीटर की, इसको आपको 20 से तय करना है तो हो जाएगा 10 बट्टे का 20। बस यहां से आपको बस औसत चाल निकालना है, कितनी दूरी थी क्या थी कोई फर्क नहीं पड़ेगा, आपका औसत चाल निकल जाएगा। कितना हो जाएगा, ऊपर आपका 100 है, नीचे क्या हो जाएगा, ये आपका एक एक आधा क्या हो जाएगा, वन प्लस वन प्लस ये हो जाएगा, 10 में से 2 को भाग देंगे तो 0.5 कितना हो जाएगा, ये आपका ऊपर हो जाएगा 100, नीचे आपका हो जाएगा 2 पॉइंट का 5।
ठीक है, कैसे करेंगे? आप पॉइंट को हटाएंगे, ऊपर जीरो लगाना होगा, 25 से काटेंगे 100 कटेगा चार बार में, ये कटेगा 40 बार में, यानी कि 40 किलोमीटर प्रति घंटे की आपकी औसत चाल आ जाएगी। ठीक है, तो ऐसे भी क्वेश्चन आते हैं, कई तरह के क्वेश्चन आते हैं, कई टुकड़ों में होते हैं, उसको आपको अपने हिसाब से ढाल के और उस हिसाब से कर लेना होता है। ठीक, अगर आपकी चीजें बराबर हैं तब तो कोई दिक्कत ही नहीं है, अगर इधर उधर की चीजें हैं तो फिर से वहां पे चीजों को सोचना होता है। ठीक है, मैं कोशिश करूंगा ना अगले क्लास में इससे एक सवाल और लेके आऊं जिससे थोड़ा सा आपका रिवीजन हो जाएगा और थोड़ा सा आपका प्रैक्टिस हो जाएगा। इस चीज को ध्यान रखिएगा। अब चलिए यहीं से हम अगले पे चलेंगे, अगले कॉन्सेप्ट पे हम लोग चलेंगे। तो वो क्या है, बस औसत चाल से ही रिलेटेड कॉन्सेप्ट है, एकदम औसत चाल से रिलेटेड कॉन्सेप्ट है। यहाँ पे औसत चाल के अलावा कुछ करना ही नहीं है। देखिए कहा गया है अभी जो है नौ घंटे में, नौ घंटे में कार से यात्रा समाप्त करता है, यानी अभी है नौ घंटा कार से चलता है तो उसकी यात्रा समाप्त हो जाती है। इसमें कहा गया है वह यात्रा का पहला आधा भाग, ठीक, यानी कि जो भी यात्रा होगा इसका पहला आधा भाग, ठीक, ये आधा, इस आधा भाग को वह 40 किलोमीटर प्रति घंटा और दूसरा आधा यानी कि जब यहां से आधा जाता है तो इसको 50 किलोमीटर प्रति घंटा की चाल से चलता है। ठीक, आपसे पूछा गया है उसके द्वारा तय की गई कुल दूरी कितनी होगी। अब यहां पे आपसे पूछा गया है कितनी दूरी तय करेगा, तो अब इसको कैसे करेंगे, इसको करने का भी कोई तरीका होगा। 9 घंटे में तय कर रहा है, 40 किलोमीटर से आधी दूरी तय कर रहा है और 50 किलोमीटर की स्पीड से पूरी दूरी, आधी दूरी तय कर रहा है, तो इसको कैसे तय करेंगे। देखिए मैंने आपको क्या बोला था ना, आपको मैं शुरू में जब औसत चाल समझा रहा था तो मैं उस समय बोला था, देखिए एक लड़का था ना जो यहां से चला और वहां पे सीधा एक प्रॉपर स्पीड पकड़ के स्कूल पहुंच गया। एक लड़का था जो घूम फिर के अपनी चाल बढ़ा रहा था, घटा रहा था, वैसे गया। तो आपको क्या उसके चाल बढ़ाने घटाने से कोई मतलब था? तो आप कहें कोई मतलब नहीं था, उससे मुझे क्या मतलब है। मुझे बस पता चला कि यहां से यहां जाने का समय आपको पता चल गया नौ घंटे का, ठीक, नौ घंटे का समय पता चला। अच्छा, अब यहां पे एक चीज आपको थोड़ा सा गौर करने लायक देता है, ये क्या देता है ना कि ये दूरी आधा और ये दूरी आधा, यानी आप देखेंगे तो यहां और यहां ये दोनों दूरी, मान लीजिए ये x है तो ये भी दूरी आपकी x हो जाएगी, ठीक, ये x है तो ये दूरी भी आपकी x हो जाएगी। अब इसका क्या मतलब है, x x है, इसका क्या मतलब है, कुछ चीज तो हो रहा है, कुछ तो यहाँ पे गड़बड़ है जिसको आपको पकड़ना होगा। तो वो कैसे पकड़ेंगे आप लोग देखेंगे। देखिए अगर आधी दूरी को 40 से चलते हैं, आधी दूरी को 50 से चलते हैं, ठीक, तो मैं आपसे कहूंगा कि आपकी पूरी दूरी को तय करने में औसत चाल क्या थी। अब मैं ये जानना चाहूंगा औसत चाल क्या थी, तो आप कहेंगे औसत चाल तो हम बहुत ही आसानी से निकाल सकते हैं। अगर आधी दूरी को 40 से चला जाए, आधी दूरी को 50 से चला जाए, आप औसत चाल बहुत ही फास्ट निकाल लेंगे। 40 50 का एलसीएम करेंगे 200, ये हो जाएगा 5 20, आ, 200 को 40 से भाग देंगे, 200 को 50 से भाग देंगे तो ये 4 हो जाएगा। दो दूरी है तो दो स्पीड के लिए दो गुणे का 200 करेंगे, नीचे क्या करना होगा, इन दोनों को जोड़ना होगा, यानी कि पांच प्लस का चार करेंगे। आप फॉर्मूले से भी कर सकते हैं, कोई फर्क नहीं पड़ेगा, ठीक है। ऊपर आपका 400, नीचे आपका 9 हो जाएगा। ये आपका क्या होगा, ये आपका औसत चाल हो गया। चाल बढ़ा चाल घटा कोई फर्क नहीं पड़ता है। कितना हो गया औसत चाल आपका जो हो गया, ये आपका 400 बट्टे का 9 किलोमीटर प्रति घंटे का हो गया, ठीक। आपको क्या पता चल गया, आपको यहां से यहां तक आने का एवरेज स्पीड पता चल गया, यानी कि आपको स्पीड की जानकारी हो गई। आप कहेंगे स्पीड कितना हो गया, तो स्पीड आपका 400 बट्टे का 9 हो गया। आपको यहां पे समय की जानकारी ऑलरेडी क्वेश्चन में दिया गया है कि यहां से जब यहां आया है ना, तो कुछ भी हो 9 घंटे में पहुंच गया है। कितने घंटे में पहुंचा है, 9 घंटे में। आप कहें अगर मुझे समय भी पता है और मुझे अगर स्पीड भी पता है तो डिस्टेंस तो मैं निकाल ही लूंगा। डिस्टेंस कितना हो जाएगा, डिस्टेंस आपका हो जाएगा 400 किलोमीटर का, ठीक है। डिस्टेंस कितना हो जाएगा आपका, डिस्टेंस हो जाएगा ऑप्शन सी, यानी कि कुल दूरी उसकी हो जाएगी 400 किलोमीटर की, ठीक है। कुल दूरी कितनी हो जाएगी, कुल दूरी 400 किलोमीटर की हो जाएगी, ठीक। तो ऐसे आपको सवाल को करना होगा। इस सवाल को बहुत से लोग बेसिक से करना चाहेंगे, मैं बेसिक से भी करा देता हूं ताकि बहुत से लोगों के मन में थोड़ा बहुत डाउट होता है ना, तो वो डाउट भी खत्म हो जाए। बेसिक से कैसे होगा, जगह कहीं दिख रहा है, देखिए ये दूरी x किलोमीटर की है, स्पीड आपकी 40 की है। तो मैं कहूंगा अगर x किलोमीटर की दूरी को आप 40 से तय करेंगे तो कितना समय लगेगा, आप कहेंगे x बट्टे का 40 समय लगेगा। अगर इस x किलोमीटर की बाकी x किलोमीटर की दूरी को आप 50 की रफ्तार से तय करेंगे तो कितना समय लगेगा, x बट्टे का 50। कुल कितना समय लग रहा है, तो कुल आपको 9 घंटे का समय लग रहा है, यानी कि इसको चलने में लगा समय, इसको चलने में लगा समय 9 घंटे के बराबर है। अब आप इसको सॉल्व करेंगे तो यहां से आपका x का मान आएगा, ठीक है। इसको सॉल्व करेंगे ना बच्चे, जो भी इसको सॉल्व करेंगे यहां से x का मान आएगा, और x का मान मैं बता दूं 200 आएगा, ठीक है। X का मान 200 आएगा, यानी यहां से यहां तक की दूरी आपकी 200 आएगी और इसके आगे की दूरी 200, यानी कि टोटल मिला के कुल दूरी 400 हो जाएगा। ऑप्शन सी इसका सही जवाब हो जाएगा। यहां पे जगह नहीं है, नेक्स्ट क्वेश्चन में मैं इसको कराता हूं, इसको इसको भी नेक्स्ट क्वेश्चन में समझाता हूं, ठीक है। बाकी आप ध्यान रखिएगा, अगर ऐसा होगा तो औसत चाल निकाल के समय में गुणा कर दीजिएगा। जैसे अगर मैं अगले क्वेश्चन पे आपको लेके चलूं, इसको सबसे पहले मैं बेसिक से करूंगा, ठीक है। सबसे पहले मैं बेसिक से करूंगा ताकि बेसिक वाला भी आपका क्लियर हो जाए। क्वेश्चन में दिया गया है, मोहन ने पांच घंटे में स्कूटर से यात्रा की, वह यात्रा का पहला आधा भाग। अब देखिए सेम चीज आ गया ना, पहला आधा भाग, ये यात्रा इसको दो भाग में बांटिए, इसको किस रफ्तार से कर रहा है, तो इसको वो 30 किलोमीटर प्रति घंटा की रफ्तार से, और जो दूसरा आधा भाग है, दूसरा आधा भाग इसको चलता है 20 किलोमीटर प्रति घंटा की रफ्तार से, ठीक। अब मान लीजिए ये यहां से यहां तक की दूरी x और यहां से यहां तक की दूरी x, और उसको कितना समय लगता है, तो वो मोहन पांच घंटे में यात्रा करता है, पांच घंटे में पूरा यात्रा करता है। तो अगर मैं कहूं x किलोमीटर की दूरी है, x किलोमीटर की दूरी है और 30 की रफ्तार है, तो आप कहेंगे समय बराबर हो जाएगा x बट्टे का 30।
अगर मैं फिर से कहूं कि x की दूरी है और 20 किलोमीटर का रफ्तार है तो आप कहेंगे समय बराबर हो जाएगा x बट्टे का 20। बेसिक है, डिस्टेंस बट्टे में स्पीड, डिस्टेंस बट्टे में स्पीड बराबर समय, समय बराबर डिस्टेंस बट्टे में स्पीड समय, डिस्टेंस बट्टे में स्पीड समय। तो ये क्या आ गया, ये आपका पूरा यहां से यहां तक का समय आ गया, जो कि क्वेश्चन में पांच घंटा दिया हुआ है, यानी ये बराबर हो जाएगा पांच घंटे के। ठीक है, पांच घंटे के बराबर हो जाएगा। अब आप इसको सॉल्व करेंगे, तीस और बीस का एलसीएम हो जाएगा साठ। इसको सॉल्व करेंगे, यहां पे आपका हो जाएगा टू एक्स और यहां पे आपका हो जाएगा थ्री एक्स और बराबर में हो जाएगा पांच। तो कैसे हो जाएगा, फाइव एक्स बट्टे में साठ बराबर हो जाएगा आपका पांच, पांच से पांच कटा x बराबर हो जाएगा आपका साठ। ठीक है, x बराबर क्या हो जाएगा साठ। x क्या है, यहां से यहां तक की दूरी साठ है, तो यहां से यहां तक की भी दूरी साठ हो जाएगी। कुल दूरी आपसे पूछा जाएगा, यानी टोटल यहां से यहां तक की दूरी आप कहेंगे ये मेरा 120 किलोमीटर हो जाएगा। कितना हो जाएगा, ये आपका 120 किलोमीटर हो जाएगा। अगर कोई बेसिक से करना चाहे तो बेसिक से भी कर सकता है। मैं कहूंगा सबसे आसान होगा, यहां से यहां तक चला ना, दो स्पीड से चला कोई फर्क नहीं पड़ता है। आप औसत चाल निकाल लीजिए, औसत चाल किसी भी मेथड से निकाल सकते हैं, आपके ऊपर है, आप फॉर्मूले से निकाल लीजिए, आप इससे निकाल लीजिए। औसत चाल कितना हो जाएगा, ये हो जाएगा दो गुणे का साठ और बट्टे में तीन प्लस का दो यानी कि पांच हो जाएगा। ये आपका चाल हो गया। तो आप कहेंगे औसत चाल कितना आ गया, आप कहेंगे औसत चाल 24 किलोमीटर प्रति घंटे के आया। ठीक है, अच्छा अगर 24 की रफ्तार से आप चल रहे हैं और 5 घंटे तक आप चले हैं, औसत और स्पीड आपकी 24 की थी, आप 5 घंटे तक चले हैं, तो कितना दूरी तय करेंगे, आप कहेंगे 24 गुणे का 5 यानी कि आप 120 किलोमीटर की दूरी को तय करेंगे। आप कितनी दूरी तय करेंगे, तो आप 120 किलोमीटर की दूरी को तय करेंगे। तो ऐसे आप सवालों को करेंगे। ठीक है, इन सवालों को आप ऐसे करेंगे। दोनों मेथड मैंने आपको दिखा दिया है, दोनों मेथड आपकी आसान है, आराम से आप लोग कर सकते हैं। ठीक, तो मैं चाह रहा हूं इस सेशन को यहीं पे खत्म किया जाए और आपसे आगे मिलेंगे अगले सेशन में, जिसमें मैं एक क्वेश्चन कराऊंगा जो औसत चाल का था उसका। ठीक है, उसके बाद हम लोग इसको कंटिन्यू करेंगे। इसमें वैसे कुछ है नहीं, लेकिन मुझे लग रहा है एक क्वेश्चन आपका तीन वाला इसमें होगा, एक क्वेश्चन तीन वाला होगा, बिल्कुल एक क्वेश्चन आपका तीन वाला होगा। ये आपका होमवर्क रहेगा, आप होमवर्क के तौर पे करेंगे, औसत चाल निकालेंगे, उसको समय से गुणा कर देंगे, आंसर आ जाएगा। इसमें कुछ है नहीं, मैं डायरेक्ट आऊंगा, इस क्वेश्चन को कराऊंगा और उसके बाद इसको हम लोग ले चलेंगे अगले टॉपिक पे। अगला हमारा टॉपिक जो भी होगा उस पर हम लोग धीरे से चल जाएंगे। ठीक है, तो ये रहा आपका आज का सेशन। जितना भी पढ़ाया हूं रिवीजन ज्यादा से ज्यादा करिएगा। पहला दिन था, हो सकता है आपको थोड़ा सा स्लो लगा हो शुरू में, क्योंकि बहुत से बेसिक कॉन्सेप्ट आपको बताने थे और आपने देखा बेसिक आपके आगे चल के यूज होने लगे। ठीक है, जो बेसिक थे आगे चल के यूज होने लगे, तो ये सारी चीजें इंपॉर्टेंट थी। तो चलिए आज का सेशन यहीं पे खत्म करते हैं, मिलते हैं आपसे अगले सेशन में। इसको करके आइएगा, इसमें कुछ कराने लायक है नहीं। अगले सेशन में मिलते हैं, तब तक के लिए नमस्कार, जय हिंद।